नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा में लगभग चार महीने का समय अवशेष है और आप लोग के लगातार कमेंट और मैसेज आ रहे हैं कि एक बार फिर से जो है आपको जगाया जाए, आप में जोश भरा जाए और आपको जो है एक बेहतर रणनीति दी जाए कि किस तरह से आप इन चार महीनों का बहुत अच्छे से सदुपयोग करके इस बार प्रीलिम्स भी निकालें और मेंस भी क्वालिफाई करें। तो आज का जो स्ट्रेटजिक डिस्कशन है ये बिल्कुल रियलिस्टिक है। जो आप लोग के सवाल हैं, जो आप लोग के मन में जो है सवाल उठ रहे हैं, किस तरह से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, किन किताबों से पढ़ना है और कितना पढ़ना चाहिए, तो सारे सवालों का जवाब आपको जो है इसी लेक्चर में मिलेगा। बस धैर्य से शुरू से आखिरी तक देखिएगा, उसके बाद मुझे लगता है कि आपके जो मन में सवाल थे वो ख़त्म हो जाएंगे। उसके बाद भी कोई सवाल होगा तो आप निश्चित रूप से आप कमेंट में पूछिएगा, लेकिन पहले जो है जो हम डिस्कशन करने जा रहे हैं, इस डिस्कशन को शुरू से आखिरी तक जो है पूरी तरह से सुनिएगा। देखिए दोस्तों, समीक्षा अधिकारी का EXAM हर साल नहीं होता है, आप भी जानते हैं। 2014, 2016, 2017 और अब 2021, और इसके बाद 22 में आएगा या 23 में आएगा, ये 24 में आएगा, इसके बारे में कोई भी सर्टेनिटी नहीं है, इतनी ज़्यादा वैकेंसीज भी नहीं होती हैं। तो ऐसे में 2021 आपके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी लेके आया है, क्योंकि इस बार जो है समीक्षा अधिकारी परीक्षा का कार्यक्रम समय से घोषित हुआ, समय से फॉर्म आया और समय से जो है आपको तैयारी करने के लिए बहुत ही अच्छा जो है मौका मिला है। इससे पहले जब हम लोगों ने डिस्कशन किए थे तब लगभग छः महीने का समय शेष था। आज जो है चार महीने का प्रारंभिक परीक्षा में समय शेष है और उसके बाद चार से पाँच महीने आपको मिलेंगे, यानी दिसंबर में जो आपका लगभग 18 दिसंबर को जो है प्रारंभिक परीक्षा, सॉरी मुख्य परीक्षा जो है उसके लिए पाँच महीने मिलेंगे। तो पहली चीज़ जो सबसे बड़ी चीज़ है, अगर आप 2021 की परीक्षा में ही समीक्षा अधिकारी बनना चाहते हैं तो प्री और मेंस के भेद को अपने मन से मिटा दीजिए। प्री और मेंस ये अलग-अलग नहीं है, ये एक सिक्के के दो पहलू हैं और मेंस आपको जो है वास्तविक सफलता तक ले जाएगा और उसका मार्ग प्रशस्त करेगा प्री। तो ना प्री आसान है ना मेंस आसान है, लेकिन अगर आप दोनों को एक साथ लेके चलेंगे और एक जो है स्मार्ट स्टडी के तरीके से, एक जो है सुनियोजित प्लानिंग से जो है अगर आप जो है पढ़ाई करेंगे तो ये चार महीना और आगे का पाँच महीना, मतलब ये नौ महीना आप अगर जो है आपने ठान लिया है, आप में जिद है, जुनून है और आप जो है निश्चित रूप से इस बार जो है 2021 में ही समीक्षा अधिकारी बनना चाहते हैं, तो ये जो है इससे अच्छा सुअवसर आपको कोई नहीं मिलेगा। थोड़ा सा हमारा डिस्कशन लंबा होगा, इसलिए बिल्कुल धैर्य रखिएगा। हम हर चीज़ पे बात करेंगे, जो आपने इस वीडियो को ओपन करने से पहले सोचा है वो सब बात हम करेंगे, इसलिए बिल्कुल भी जो है ये मत सोचिए कि आप जो है क्या जानना चाहते हैं और मैं क्या नहीं बताऊंगा। तो सबसे पहले एक बार फिर से बधाई मैं देना चाहता हूं हमारे RO मेंस यानी समीक्षा अधिकारी मुख्य परीक्षा 2016 बैच के जो है आठ सेलेक्टेड कैंडिडेट्स का, जिसमें से चार का जो है समीक्षा अधिकारी के पद पर चयन हुआ है और चार लोगों का सहायक समीक्षा अधिकारी के पद पर चयन हुआ है। और ये जो है एक प्रेरणा है, क्योंकि देखिए जब हमने जो है समीक्षा अधिकारी मुख्य परीक्षा का कार्यक्रम लास्ट ईयर शुरू किया था 2016 री EXAM वालों के लिए, केवल ढाई महीना, केवल मैं आपको यहाँ पर पाँच महीना बता रहा हूँ कि आपको जो है मेंस के बाद, प्री के बाद मिलेगा, लेकिन ये सभी वो लोग हैं जिन्होंने केवल ढाई महीना हमारे साथ जुड़कर तैयारी की थी और उस ढाई महीने में रात दिन सभी ने मेहनत की, हमने भी मेहनत की और जितना हो सका किया, और ये आठ लोग फाइनली सेलेक्ट हुए। कम से कम बीस लोग ऐसे और हैं जो सेलेक्ट होने चाहिए थे, जिसका हमें अफसोस भी है, बहुत कम मार्जिन से उनका रुका होगा और इस बार वो भी जो है सिलेक्शन लिस्ट में यहीं पर दिखाई देंगे। ये मैं उनसे वादा कर चुका हूं और आपसे भी ये वादा करता हूं कि आप अगर जो है हमारी strategy को फॉलो करते हैं, ईमानदारी से फॉलो करते हैं, तो निश्चित रूप से जो है आप इस बार जो है समीक्षा अधिकारी की परीक्षा निकाल लेंगे। देखिए इसमें कई सारी चीज़ें हैं, एक स्थायित्व है इस जो है जॉब में। दूसरी चीज़ स्थायित्व का मतलब ये है कि आप अगर जो है UPPSC में चयनित हो गए तो जीवन भर आपका UPPSC में ही कटना है। आप जो है सेक्रेटरीट में लखनऊ आ गए तो लखनऊ में ही आपकी पूरी नौकरी, एक प्रतिष्ठित पद पर, एक राजपत्रित पद पर जो है आप जीवन जो है और अच्छे से प्रमोशन पाते हुए जो है व्यतीत करेंगे। साथ में इंटरव्यू नहीं है, इंटरव्यू ना होना भी जो है एक बहुत अच्छी बात है। और कोर्स लिमिटेड है, अन्य परीक्षाओं की अगर तुलना में देखा जाए, पर आईएएस की तुलना में, पीसीएस की तुलना में या लोक सेवा आयोग की अन्य परीक्षाओं की तुलना में, तो इसका कोर्स लिमिटेड है, लेकिन इसमें कंपटीशन तगड़ा है, क्योंकि सभी लोग जो है गला काट प्रतिस्पर्धा यहाँ पर जो है एक एक नंबर पर जो है सौ सौ लोगों, सौ सौ लोग जो है मेरिट में आते हैं। तो शुरुआत करने से पहले एक बार मैं कोर्स की आपको जो है ब्रीफ जानकारी दे दे रहा हूँ, फिर हम चरणबद्ध तरीके से प्री और मेंस दोनों परीक्षा के बारे में जो है बात करेंगे और आपकी सारी समस्याओं का समाधान करेंगे। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2021 के लिए फॉर्म आप भर चुके हैं, एक अगस्त को प्रारंभिक परीक्षा है।
और अगर आपने मन बना लिया है, आपने जिद ठान ली है कि इस बार आपको जो है प्रीलिम्स और मेंस एक के बाद एक लगातार क्लियर करके फाइनल सिलेक्शन लेना है, तो ये जो कोर्स है ये केवल आपके लिए ही बनाया गया है और ख़ासकर बिगिनर्स के लिए। बिगिनर्स के बहुत सारे फ़ोन आते हैं, मैं उनको बता दूं जो पहली बार जिन्होंने फॉर्म भरा, पहली बार अपीयर होने जा रहे हैं, तो यहाँ पर जो कुछ आपको मटेरियल Video Lectures के माध्यम से, पीडीएफ में नोट्स जो है कंटेंट जो दिया जा रहा है और टेस्ट सीरीज, सब कुछ जो है बिगिनर्स को ही ध्यान में रख के कम की बनाया गया है कि आप अगर बिल्कुल अभी से शुरुआत कर रहे हैं, जीरो से शुरुआत कर रहे हैं, तब भी जो है आप इस रेस में बने रहेंगे और बने रहने के अलावा आप तेज़ दौड़ेंगे और सबसे आगे भी दौड़ेंगे। ये लेकिन प्रयास आपका रहेगा जो है और मार्गदर्शन हमारा रहेगा। तो जो हमारा जो है प्रीलिम्स और मेंस का जो है कोर्स है, इसका तीन कैटेगरीज हैं। पहली कैटेगरी हमारी जो है प्रीलिम्स प्लस मेंस है, इसमें जो है आपको एक साथ प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी कराई जाती है। दूसरी चीज़, कई लोगों में आप लोग का सवाल रहता है कि आपकी जो है कोचिंग कहाँ है, आपका जो है कहाँ पर क्लासेस चलती हैं। तो देखिए, मैं आपको स्पष्ट रूप से बता दूं, हमारी कोई कोचिंग ऑफलाइन नहीं चलती है, हम लोग केवल ऑनलाइन एजुकेशन देते हैं। और ये जो कोर्सेज की बात है, ये आपको हमारे decodeexam के एप्लीकेशन पर उपलब्ध होता है। आप मोबाइल में जाकर जो है गूगल प्ले स्टोर से decodeexam का ऐप डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद आपको जो है लॉगिन करने के बाद ये सब कोर्सेज वहाँ पर दिख जाएंगे और आप ज्वाइन करना चाहें तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और कोई समस्या हो तो आपके सामने जो है ये व्हाट्सएप का नंबर है nine five zero six seven four two five four six, इस पे आप RO/ARO video course लिखकर भेज दीजिए। और अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं उसके अलावा जो है तो आप जो है सीधे बात भी कर सकते हैं। लेकिन जब आप मैसेज करेंगे तो आपको जो मैसेज रिप्लाई में जाएगा उसमें सारी बात बहुत ही विस्तार से और पूरी स्पष्टता से लिखी गई है कि आप उसको पढ़ के हर चीज़ को समझ सकें। तो पहली कैटेगरी हमारी कंबाइंड कोर्स की है, जिसमें प्रीलिम्स और मेंस की एक साथ तैयारी कराई जाती है। प्रीलिम्स का पूरा जीएस जो है उसका सामान्य हिंदी, साथ में जो है सामान्य हिंदी की जो है पीडीएफ ई बुक जो है, करंट अफेयर्स के लिए ई मैगजीन, मतलब ये सब चीज़ें आपको अलग से लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सारा कुछ इसी पैकेज में है। और मुख्य परीक्षा में पूरा परंपरागत हिंदी आलेखन, टेस्ट सीरीज मुख्य परीक्षा की भी अलग से मिलेगी, प्रीलिम्स वाली नहीं, वो मुख्य परीक्षा की बिल्कुल अलग होगी और पीडीएफ में नोट्स मिलेगा। साथ में मुख्य परीक्षा की जो तैयारी होती है वो प्रीलिम्स के बाद जो है, अभी तो पूरा कोर्स वहाँ पर बना हुआ है, जो लोग चाहें वो आज से ही एडमिशन लेके जो है अभी से पढ़ना शुरू कर सकते हैं। और एक तारीख यानी एक अगस्त को जैसे ही आपका EXAM होगा प्रीलिम्स का, उसके बाद से हम लोग मेंस में जो है जो टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से जो टेस्ट जो है हिंदी के लिए अलग से स्टार्ट करते हैं, सारा कोर्स देने के बाद अलग से आपकी जो है प्रैक्टिस कराते हैं, आपकी कॉपीज चेक करते हैं, रिमार्क्स लिखते हैं, आपको जो है फीडबैक देते हैं फ़ोन के द्वारा, वो सब कार्यक्रम प्रारंभिक परीक्षा के ख़त्म होते ही शुरू हो जाएगा।
दूसरी कैटेगरी हमारी केवल RO Prelims की। केवल अगर आपका ये इंटरेस्ट है कि आप केवल RO Prelims का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें जो है प्रीलिम्स का पूरा कोर्स जो है video lecture, PDF, test series के माध्यम से आपको सॉल्व कराया जाएगा। तीसरी कैटेगरी है RO ARO मेंस। अगर केवल मेंस का आप कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, आप लोगों में बहुत लोग ऐसे हैं जो कई बार जो है प्री निकालते हैं, वो इस बार भी कॉन्फिडेंट हैं कि हम प्री तो निकाल ही लेंगे। तो ऐसे जो है लोग जो है जिनको केवल मुख्य परीक्षा में जो है इंटरेस्ट है तो वो आप मुख्य परीक्षा का पूरा कोर्स अभी से ज्वाइन कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट कोर्स वहाँ पर हमारे ऐप पर बना हुआ लगा है, सारे वीडियो सारे पीडीएफ सब लगे हुए हैं, आप अभी से ज्वाइन करें। और अगर आपने कहीं ये सोचा है कि आप मुख्य प्री के बाद ज्वाइन करेंगे दोस्तों, तो फिर वही गलती करेंगे। मैं आपको बता दूं, हमारा जो पिछला बैच था उसमें एक से एक होनहार, एक से एक काबिल और एक से एक जो है अच्छे स्टूडेंट्स थे, लेकिन सबका एक ही मलाल था कि उन्होंने बहुत देर कर दी कोर्स ज्वाइन करने में। और उसमें से बहुत लोग ऐसे हैं जो रात दिन मेहनत करने के बाद भी जो है अंतिम चयन में अपना स्थान नहीं बना पाए। तो देर करने की आवश्यकता नहीं है। आप अगर जो है प्रीलिम्स में एक्सपर्ट हैं और आप मेंस जो है पहले दे चुके हैं, इस बार आप फाइनली सेलेक्ट होना चाहते हैं, तो आप तुरंत जो है कोर्स को ज्वाइन करिए। हफ्ते में एक दिन अपना केवल मेंस के लिए रखिए। और जो लोग प्री और मेंस दोनों का कंबाइंड कोर्स पहला वाला ले रहे हैं, उनको कुछ नहीं करना है, उनको एक घंटा मेंस का केवल पढ़ना है, सब कुछ वहां पर अवेलेबल है। आप प्रीलिम्स को ज़्यादा फोकस करिए, मेंस को केवल एक घंटा पढ़िए। एक घंटे में आप दस मुहावरे पढ़ लीजिए, दस जो है प्रशासनिक शब्दावली पढ़ लीजिए, एक जो है संक्षेपण का वीडियो देख लीजिए, किसी दिन जो है आप एक निबंध का वीडियो देख लीजिए, हफ्ते में एक निबंध लिखिए, साइड बाय साइड प्री और मेंस एक साथ तैयार करते चलिए। क्योंकि अगर आप प्री निकाल लेंगे उसके बाद आप मेंस का Syllabus ढूंढेंगे कि मेंस में क्या आता है, कैसे तैयारी करें, तो दोस्तों वो स्थिति जो है निश्चित रूप से आपके भटकाव की होगी। ये बात मैं बहुत बार आपसे कह चुका हूं और मैं बार-बार कहता हूं कि मेरा दायित्व है कि आपको ये बात समझाई जाए अच्छी तरीके से कि प्री और मेंस अलग नहीं है। प्री और मेंस हमेशा एक साथ लेके जो लोग चले हैं वही जो है अंतिम चयन सूची में अपना नाम जो है देख पाए हैं। मेंस में देखिए ये पूरा डिटेल में लिखा हुआ है, आपको मैसेज के थ्रू भी मिल जाएगा। इस हर जितने भी मेंस के टॉपिक है उसको हम इस तरह से जो है Video Lectures, नोट्स और सब कुछ देते हैं। उसके बाद जो है हम उसकी प्रैक्टिस कराते हैं, आपकी कॉपियाँ चेक करते हैं विधिवत जो है। और प्रीलिम्स में जो है सारे सब्जेक्ट जो है अच्छे जितने भी बेहतरीन हमारे शिक्षक हैं वो सभी जो है उन, उनके द्वारा Video Lectures, एक बेहतरीन बिल्कुल जो है जिसे कहते हैं कि छांट के बनाए हुए नोट्स, जो नोट्स बिल्कुल सीधे टू टू पॉइंट आपके EXAM पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है, उस तरह के नोट्स आपको उसमें मिलेंगे। आप उसको प्रिंट भी करा सकते हैं। तो ये आपका निर्णय है कि अब आपको क्या करना है। मैंने आपको जो है अपने कोर्सेज के बारे में बता दिया। अब हम चलते हैं प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी की ओर। ये सब बातें मैं पिछले जो है जो हमारा स्ट्रेटजिक वीडियो था उसमें बता चुका हूँ, लेकिन आप लोग का आग्रह था कि जो लोग नए जुड़े हैं, जिन्होंने 2021 से पहले कभी फॉर्म नहीं भरा था, तो एक बार फिर से जो है उन चीज़ों को मैं दोहराऊंगा यहाँ पर। प्रारंभिक परीक्षा की संरचना, प्रारंभिक परीक्षा जो है ये 200 अंकों की होती है दोस्तों। इसमें 140 अंक और 140 क्वेश्चन, यानी एक नंबर का एक क्वेश्चन, ये आपका जीएस होता है, जनरल स्टडीज या सामान्य अध्ययन आप इसको कहते हैं। इसके बाद 60 नंबर का आपका जो है सामान्य हिंदी होता है, जिसमें कुल 6 टॉपिक होते हैं। हर टॉपिक से जो है 10-10 प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं और ये जो है 60 नंबर का हो, 60 नंबर के 60 क्वेश्चन, इस तरह से 200 नंबर जो है प्रीलिम्स का जो है निर्धारित है। 200 नंबर में ही आपको जो है प्रीलिम्स को पास करना है, 200 क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। परीक्षा 2 शिफ्ट में होती है, मॉर्निंग शिफ्ट में जीएस का पेपर होता है, इवनिंग शिफ्ट में जो है हिंदी का पेपर होता है। हिंदी का पेपर 1 घंटे का होता है, जीएस का पेपर जो है 2 घंटे का होता है। उसके अलावा जो है निगेटिव मार्किंग 2017 से लेके अब तक जो है निगेटिव मार्किंग लागू है। यहाँ तक कि 2016 का जो री EXAM हुआ जिसमें निगेटिव मार्किंग नहीं भी होनी चाहिए थी, उसमें भी जो है निगेटिव मार्किंग के आधार पर ही जो है चयन किए गए हैं। तो निगेटिव मार्किंग सबसे बड़ी समस्या आपकी ये है, निगेटिव मार्किंग के साथ में जो है आपको आगे बढ़ना है। इसका मतलब जो है आपको जो आता है उस पर आपको 100% विश्वास होना चाहिए। जो नहीं पढ़ा उसको छोड़ दीजिए, उसको भूल जाइए, लेकिन जो आपने पढ़ा है उसको 20 बार रिवीजन करिए, 10 बार रिवीजन करिए, कभी उसमें कमी ना रह जाए, ये अफसोस ना रह जाए कि ये मैंने पढ़ा था और ये मैं जो है पढ़ते हुए और मुझे आते हुए मैं गलत कराया। जैसे ही आप EXAM हॉल से बाहर निकलते हैं तुरंत आप कहते हैं कि ये मुझे आता था, मुझे सही पता था, लेकिन मैं दो के बीच कंफ्यूज हो गया और मैं गलत टिक लगा के आ गया। इसलिए मैं बार-बार जो है जोर देता हूं कि अगर आप जो है 5 घंटे पढ़ते हैं डेली तो उसमें से 1 घंटा जो है केवल रिवीजन करिए। जितना अधिक रिवीजन करेंगे उतना आप अपनी सफलता के जो है और करीब होते चले जाएंगे। तो ये स्ट्रक्चर है। अभी आगे हम Syllabus पे भी बढ़ते हैं। उससे पहले आप लोग की एक बहुत इच्छा रहती है कि आप लोग को कट ऑफ के बारे में पता चल जाए। हालांकि आयोग आपकी इस मंशा पे हमेशा पानी फेर देता है। कट ऑफ प्री परीक्षा हुई, 2016 री EXAM हुआ, मेंस हो गया उसका, और उसका जो है फाइनल रिजल्ट भी आ चुका है।
लोग सेलेक्ट हो चुके हैं, लेकिन अभी जो है 2016 प्री परीक्षा का कट ऑफ आयोग ने नहीं घोषित किया है। मेंस तो जो है दूर की बात है। फिर भी जो हमारे पास जो है आंकड़े हैं वो मैं आपको बता देता हूं। 2013 में जब निगेटिव मार्किंग नहीं हुआ करती थी तो मेरिट 148 गई थी, ये प्रीलिम्स की है और आउट ऑफ 200 है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। ये जो है 200 में 148 मेरिट गई थी। इसके बाद 2014 में जो है ये 142 गई थी, तब भी जो है निगेटिव मार्किंग नहीं हुआ करती थी। 2017 से जब निगेटिव मार्किंग स्टार्ट हुई तब जो है उस बार जो है ये 122 गई, अप्रत्याशित रूप से जो है नीचे गिरी। लेकिन फिर 2016 मैंने 130 प्लस लिखा है, लेकिन कोई सर्टेनिटी नहीं है। कुछ लोगों ने बताया उनका 135 पर हुआ, कुछ लोगों ने बताया उनका 136 पे नहीं हुआ, कुछ लोगों ने बताया उनका 132 पे हो गया। किस तरीके से क्या हुआ है अभी भी क्लियर नहीं है, जब तक जो है कैटेगरी वाइज हमारे सामने कट ऑफ नहीं आ जाएगी। लेकिन मैं आपको एक लक्ष्य देता हूं, आप 135 प्लस किसी भी कैटेगरी के हों, 135 प्लस से अगर आप नीचे सोच के चल रहे हैं तो आप जो है बहुत बड़े धोखे में हैं। 135 प्लस से नीचे किसी भी हालत में सिलेक्शन की जो है आप अपेक्षा जो है मत कीजिए। लक्ष्य अपना 140 को बना के रखिए, जो पहले बिना निगेटिव मार्किंग के जाता था, अब वो वही मेरिट जो है फिर निगेटिव मार्किंग के साथ जाने लगी। वजह है उसकी, वजह ये है कि इतनी कड़ी प्रतिस्पर्धा है इस परीक्षा में, पीसीएस से ज़्यादा टफ कंपटीशन जो है समीक्षा अधिकारी में है। जितने भी अदर एग्जाम्स लोग देते हैं सब लोग इस EXAM को जरूर देते हैं। और इसकी एक खास बात है क्योंकि इसमें जो है RO के लिए केवल सिंपल ग्रेजुएशन होता है, ARO के लिए जो है कुछ अलग जो है योग्यताएं, खासकर ओ लेवल और जो है बाकी जो स्पेशलाइज्ड पोस्ट हैं उन सब का, अगर उन सब के बारे में जानना है तो जो है जो योग्यता वाला जो है हमारा वीडियो है उसको आप देख लीजिएगा। तो 135 प्लस का आप लक्ष्य अगर लेके चलेंगे प्रीलिम्स में, तब जो है आप ये मान के चलिए कि आप जो है सफल हो पाएंगे। और ये जो है लक्ष्य आप 135 से 140 के बीच मानकर चलिए। तो इसके लिए जो है सबसे ज़रूरी क्या है, पहले हम एक बार पाठ्यक्रम पर नज़र डाल लें। ये प्रारंभिक परीक्षा का हमारा सामान्य अध्ययन का पाठ्यक्रम है। दो घंटे का समय होता है, 140 प्रश्न होते हैं और 140 पूर्णांक होते हैं। अभी इसको स्किप करते हैं। सबसे पहले हम आते हैं हिंदी पर। हिंदी में जो है एक घंटे का जो है समय होता है और 60 प्रश्न होते हैं, पूर्णांक जो है 60 होता है इसका। तो अब 60 नंबर हिंदी के 6 टॉपिक देखने में तो बड़ा अच्छा लगता है।
और यहाँ पर ये विश्वास मानिए दोस्तों कि अगर आप 55 प्लस नहीं कर रहे हैं निगेटिव मार्किंग के बाद, तो आप समझ लीजिए रेस में पीछे रह सकते हैं। मेरे कई सारे स्टूडेंट हैं दो साल से तीन साल से जो हमारे साथ समीक्षा अधिकारी की लगातार परीक्षाएँ दे रहे हैं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो 55 प्लस लाए हैं, इसलिए मैं विश्वास से कह सकता हूं कि आप भी 55 प्लस तक पहुंच सकते हैं। चैनल पर जो मेरा 33 वीडियो का जो है एक प्लेलिस्ट है R O A R O Hindi complete Hindi का, उसको देख लीजिए। अगर उसको आपने तीन चार बार रिवाइज करके देख लिया तो वही सफिशियंट है। उसके साथ में जो हमारी हिंदी की ई बुक पीडीएफ है, हिंदी की ई बुक पीडीएफ जो नंबर मैंने आपको दिखाया था पीछे, उस पर आप हिंदी ई बुक पीडीएफ लिखकर भेज दीजिए, आप वो पीडीएफ प्राप्त कर लीजिए। जितनी भी मानक किताबें हैं आज की डेट में, जिनको आप मानक समझते हैं, जिनको मैं मानक समझता हूं एक शिक्षक के नाते, वो जो है उन सब का जो है पूरा एक अच्छा कंपाइलेशन उस बुक में किया गया है। हालांकि मैं आपको जो है अभी सारी इंडिविजुअल किताबें दिखाने जा रहा हूं, बताने जा रहा हूं कि आप क्या-क्या ले सकते हैं, क्या-क्या विकल्प आपके पास हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप केवल एक किताब पढ़ के, लगभग एक सौ पैंसठ, एक सौ छियासठ पन्ने उसमें हैं, एक किताब पढ़ के आप 55 प्लस लाना चाहते हैं, तो आप निश्चित रूप से जो है हमारे ऊपर विश्वास कर सकते हैं और लोगों ने विश्वास किया है और उसका परिणाम उन्होंने देखा है। तो ये छह टॉपिक हैं। अब पहले चलिए किताबों की बात कर लें, फिर हम टॉपिक पे फिर से लौटते हैं, क्योंकि किताबों में इंटरेस्ट भी आपका रहता है, आपको जानना जो रहता है। देखिए ये सब जो है मानक किताबें मानी जाती हैं। हालांकि कोई किताब अपने आप में संपूर्ण नहीं है। क्यों? क्योंकि ये RO के दृष्टिकोण से नहीं लिखी गई है, ये जो है सामान्य हिंदी व्याकरण के हिसाब से लिखी गई है। और RO क्या मांगता है? RO केवल ये छह टॉपिक मांगता है। तो किसी किताब में तत्सम एवं तद्भव शब्द केवल 50 दिए हैं, किसी में 100 दिए हैं, किसी में 150 दिए हैं, किसी में विशेष और विशेषण केवल 20-25 में निपटा दिया है, कुछ ज़्यादा एग्जाम्पल नहीं दिए हैं। इसीलिए अगर आप किताब पे जाना चाहते हैं तो ये रिकमेंड किया जाता है कम से कम दो किताब आपके पास जो है, दो से तीन किताबें होनी चाहिए, क्योंकि जिससे आप मिलाकर सारे टॉपिक्स को इनको कवर कर सकें। क्योंकि कोई भी किताब इनमें से किस इस हिसाब से नहीं लिखी गई है जो RO को यानी समीक्षा अधिकारी को टारगेट करते हुए लिखी गई हो। डॉक्टर हरदेव बाहरी बहुत ही प्रामाणिक बुक मानी जाती है, हालांकि गलतियां जो है हम लोग उसमें निकालते रहते हैं जब भी आयोग का पेपर सॉल्व करते हैं, तो खैर वो अपनी जगह है, क्योंकि हिंदी का जो मानकीकरण हुआ है उसी में विवाद है। समस्या यहाँ पर है कि सारे लेखक एक मत नहीं है कुछ चीज़ों के लेके, तो वो वेरिएशंस आज भी बनी हुई हैं, वो हमेशा बनी हुई हैं। और हिंदी की जो दशा है देश में इस समय, उसी के कारण ऐसा हो रहा है। अगर सभी जो है जितने भी हिंदी के विद्वान जन हैं, अगर वो एक मंच पे आकर जो है एक बार फिर से हिंदी को एक मानकीकृत रूप में ले आए तो जो है वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो डॉक्टर हरदेव बाहरी और डॉक्टर वसुदेव नंदन प्रसाद, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपको किताब लेनी है तो आप ये दो किताब एक साथ ले सकते हैं, ये बहुत अच्छी किताब है। उसके बाद जो है एक कॉम्बिनेशन जो है हरदेव बाहरी जी का जो है केदार शर्मा के साथ आता है। ये सिंगल बुक है, मतलब दो राइटर्स एक साथ हैं। ये भी अपने आप में अच्छी बुक है और आप अगर अदर एग्जाम्स की भी तैयारी करते हैं हिंदी के लिए तो आपके लिए सोने पे सुहागा, क्योंकि इसमें बाकी टॉपिक्स भी जो है बहुत ही अच्छे से दिए हुए हैं। इसके अलावा पृथ्वीनाथ पांडे भी जो है एक अच्छी किताब है, कुछ छोटी मोटी त्रुटियों को अगर हटा दें उसमें से जो है। बाकी जो है घटना चक्र आपको लेनी ही लेनी है। क्यों? क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, मैं फिर एक बार दोहराऊंगा जो मैं हर बार दोहराता हूं कि अगर आप पुराने परीक्षा में आए हुए प्रश्नों को गलत कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि जो है आप आत्मघात कर रहे हैं, आपका जो है ये कदम आत्मघाती है। पुराना कोई भी प्रश्न अगर UPPSC के EXAM में आया हुआ है, समीक्षा अधिकारी में आया हुआ है और आप उसको गलत टिक करके आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए कि आप अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं। इसलिए सबसे पहले सारे पुराने प्रश्न आपको कंठस्थ होने चाहिए कि उसका सही उत्तर क्या है और उसके एक्सप्लेनेशन के साथ कि उत्तर सही है तो क्यों और गलत है तो क्यों। तो घटना चक्र जो है इस मामले में बेहतरीन अपने आप में किताब है। और इसके अलावा जो है एक, एक और आपके पास ऑप्शन है जो है जिसमें वर्षवार प्रश्न पत्र दिए रहते हैं, यूथ कंपटीशन टाइम्स की जो है आप वो भी ले सकते हैं। तो जो भी आपको जो है सही लगे आप जो है देख लीजिए जो है। इसके अलावा मैं रिकमेंड करूंगा हिंदी में आपके पास एक डिक्शनरी होनी चाहिए। अभी मैं आपको हिंदी पढ़ने का तरीका बताऊंगा, इसलिए मैं जो है डिक्शनरी की बात यहाँ पर पहले ही कर रहा हूँ। डिक्शनरी क्यों होनी चाहिए? हम बहुत सारे शब्द पढ़ते हैं, उनका शब्द विलोम हम रट लेते हैं, आगत, निर्गत, संश्लिष्ट, विशिष्ट, आगम, निगम, हमको उनका अर्थ नहीं पता है। हम बस ये जानते हैं कि जो है इसका ये विलोम होता है, हमने उसको रट लिया है। लेकिन जब परीक्षा में जानबूझकर जो है तीन विकल्पों को एक जैसा दिया जाता है, यानी तीन के समान अर्थ होते हैं, एक अलग होता है, तब पूछा जाता है इनमें से इसका विलोम कौन सा नहीं है। ऐसी स्थिति में अगर आप ये नहीं जानते हैं कि ए, बी और सी ये तीनों आपस में समानार्थी हैं, जो चौथा है उसका अर्थ अलग है और वही उसका उत्तर है, तो आप इन तीनों में झूल जाएंगे, यहीं पर आप बैठे रह जाएंगे। दोस्तों, मैं इसीलिए बार-बार कहता हूं कि आपको अपना हिंदी का जो शब्दकोश है वो मजबूत करना पड़ेगा और परीक्षा की तैयारी आपकी हिंदी की तभी बेहतर होगी जब आप हिंदी के प्रति समझ विकसित करेंगे, ना कि उसको रटेंगे।
और इसके अलावा सबसे लास्ट में मैंने अपनी किताब का नाम लिखा है, जिसको मैं पहले ही रिकमेंड कर चुका हूँ। अगर आपको ये सब जो है बोझिल लगती हैं तो आप केवल जो है एक बुक जो है ये ले लीजिए और आप निश्चिंत हो जाइए। और मुझ पे विश्वास है आपको तो आप इस बुक पे विश्वास कीजिए। बहुत मेहनत की है दोस्तों इसके लिए हमने जो है। तो डिक्शनरी की बात करें, राजपाल शब्दकोश जो है जो डॉक्टर हरदेव बाहरी के द्वारा लिखा गया है, इसके अलावा प्रभात हिंदी शब्दकोश, इसके अलावा वर्धा हिंदी शब्दकोश, इसके अलावा राजभाषा प्रकाशन आगरा से भी आप जो है शब्दकोश मंगवा सकते हैं। जो लोग आगरा में रहते हैं वो तो वहीं जाके निःशुल्क प्राप्त कर सकते हैं। वैसे उसको निःशुल्क प्राप्त करने का भी तरीका है, आप सर्च करिएगा आपको मिल जाएगा राजभाषा प्रकाशन का जो है शब्दकोश जो है हिंदी टू हिंदी वाला, तो हिंदी वो आगरा का है और वो निःशुल्क मिलता है। लेकिन आप अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट वगैरह पे देखेंगे तो आपको शुल्क के साथ भी शायद वो जो है उपलब्ध रहता है। तो दोस्तों ये सब हो गई किताबों की बातें। अब हम चलते हैं अपनी मौलिक बात पर फिर वापस कि आपको पढ़ना अब कैसे है। मैंने एक शब्दकोश का अभी जिक्र किया था। शब्दकोश को की एक जो है ज़रूरत इसलिए होती है, अब आपके पास छः टॉपिक हैं, छः टॉपिक में आपको चुनना है कि आप शुरुआत किससे करेंगे। आप एक साथ जो है दो तीन टॉपिक ले सकते हैं। वैसे अच्छी बात है कि अगर आप दो तीन टॉपिक्स से शुरुआत करते हैं, लेकिन अगर आप अपने आप को कहीं हिंदी में कमतर पाते हैं, आपको लगता है कि मैं इंग्लिश मीडियम रहा हूँ और मैं मेरा हिंदी पे कमांड नहीं है, या जीवन में पहली बार आप हिंदी को कंपटीशन लेवल पर पढ़ने जा रहे हैं, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा जो है कि आप शुरुआत करें वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि से, जो दो नंबर पे यहाँ लिखा है। और इसके पीछे जो है एक वैज्ञानिक वजह है, मतलब कोई ऐसा नहीं कि मैं आपको एक रैंडम चॉइस दे रहा हूँ कि आप यहाँ से शुरुआत करिए। वैज्ञानिक वजह यह है कि जब तक आप ये नहीं जानेंगे कि किस शब्द में हलंत लगता है, किसमें नहीं लगता है, शा शा और शा में कौन सा सा जो है कहाँ पर प्रयोग होता है, कहाँ पर जो है चंद्रबिंदु लगेगी, कहाँ पर अनुस्वार लगेगा, कहाँ पर हलंत लगेगा, तब तक आप जो है हिंदी को मानक रूप में सही रूप से नहीं सीख पाएंगे। और ये जो है प्रैक्टिस आपको जो है कहाँ पर फ़ायदा देगी, आपको यहाँ तो फ़ायदा देगी ही क्योंकि आपका 10 क्वेश्चन ये यहाँ पर सही करा रही है, लेकिन सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको देगी ये मुख्य परीक्षा में, जब आप निबंध लिखते हैं, जब आप संक्षेपण करते हैं, जब आप मुहावरों का अर्थ प्रयोग करते हैं, जब आप प्रशासनिक शब्दावली का अर्थ लिखते हैं, तो आप ये मत गुमान में रहिए कि आपने जो है आपने बहुत अच्छा निबंध लिखा है तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, 40 में आपको 35-30 मिल जाएंगे। अगर उसमें से आपने 5 शब्द भी गलत कर दिए हिंदी व्याकरण यानी मानक हिंदी पर जो है जो वर्तनी अशुद्ध है उसकी, तो आप जो है सीधे जो है जो आपने 40 और 35 का सपना देखा है, आप 15 और 20 पे आ जाएंगे। जो भी हमारे एग्जामिनर्स कॉपी चेक करते हैं, मैं उनको ये मानता हूं, क्योंकि जो लोगों ने भी 2017 के भी कॉपीज़ देखी हैं, अपना फीडबैक दिया है, उन्होंने स्पष्ट रूप से बताया है कि 5 गलती पर उन्होंने लगभग 15 नंबर जो है निबंध में उड़ा दिए। और 5 गलती काहे की थी? वर्तनी की थी, और कोई गलती नहीं थी। उन्होंने बहुत अच्छा कोटेशन लिखा, बहुत अच्छी राइटिंग में लिखा, ज़बरदस्त जो है उन्होंने प्रस्तावना लिखी, बीच का भाग उन्होंने अच्छा लिखा, उपसंहार अच्छा लिखा और शब्द सीमा का ध्यान रखा, मतलब जो कुछ हो सकता था निबंध में उन्होंने सब कुछ किया। लेकिन जहाँ पर जो है षटकोण वाला सा था, वहाँ पर उन्होंने जो है दूसरा सा लिखा, वहाँ पर उन्होंने ससी वाला सा लिखा, या उन जहाँ पर उनको हलंत लगाना था वहाँ हलंत नहीं लगाया। मात्रात्मक त्रुटियाँ जो है, व्याकरण की त्रुटियाँ, इन सब पर नंबर काट। तो हिंदी का एक्सपर्ट कॉपी चेक करता है, निबंध के लिए कोई एक्सपर्ट अलग से नहीं होता है। हिंदी के जो बड़े अच्छे आचार्य हैं, जो बड़े अच्छे विद्वान हैं, उन सबके द्वारा कॉपियाँ चेक की जाती हैं। इसलिए शुद्ध हिंदी, हर शब्द का शुद्धतम रूप आपको लिखना है और उसको प्रैक्टिस में लाना है। इसलिए शुरुआत कीजिए वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि से। उसके बाद जो है फिर आप कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन शुरुआत जो है आपको ये करनी है। और यहीं पर मैं बता दूं कि आप प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अगर आप एक वर्किंग मैन नहीं हैं, मैं दोनों तरह से भी बात कर रहा हूं, अगर आप एक प्योर स्टूडेंट हैं और प्योर स्टूडेंट हैं तो मैं आपसे ये अपेक्षा करता हूं कि आप अभी से 8 घंटे का समय देंगे। अगर आप केवल जो है परीक्षा की तैयारी के लिए ही स्पेशली जो है कहीं पर कमरा लेके रह रहे हैं, कहीं पर जो है आप जो है घर पर ही हैं, तब भी मतलब आपका एक ही लक्ष्य है कि आपको परीक्षा की तैयारी करनी है, बाकी आप उसके अतिरिक्त जो है कोई जो है जीविकोपार्जन संबंधी कोई कार्य नहीं करते हैं और आप पर किसी तरह का दबाव नहीं है, तो मैं आपसे ये अपेक्षा करता हूँ कि आप 8 घंटा उसमें से पढ़ेंगे, 5 घंटा आप जो है किसको देंगे, जीएस को देंगे डेली, और 2 घंटा किसको देंगे, 2 घंटा आप देंगे जो है आ, आपके हिंदी को जो आपके सामने है, और 1 घंटा आप जो है मेंस को देंगे। मेंस को मैं बार-बार कह रहा हूं, और इस मेंस के 1 घंटे में आपको कुछ विशेष नहीं करना। अगर आप कोर्स में एनरोल्ड हैं तब तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भी हैं तो मेंस का Syllabus अभी हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। आप जो है रोज़ 10 मुहावरे, 10 प्रशासनिक शब्दावली और जो है एक और कोई टॉपिक जो है एक कंप्यूटर के जो है 2-4 जो है क्वेश्चन, इनको आप जो है पढ़िए, पढ़ते रहिए, लगातार पढ़ते रहिए और हफ्ते में उसका एक बार जो है रिवीजन करते रहिए, जिससे जैसे ही मुख्य परीक्षा खत्म, सॉरी प्रारंभिक परीक्षा खत्म हो, फिर आप जो है रिजल्ट के उपापोह की स्थिति शुरू हो जाती है कि मेरा होगा या नहीं होगा, कट ऑफ कितना आएगा, क्या होगा, मेरे इतने नंबर बन रहे हैं, क्या होगा, उन सब चीज़ों को किनारे रख दीजिए। आप जो सोचेंगे वैसा कुछ नहीं होगा। जब कट ऑफ आएगा तभी जो है आप इस चीज़ के बारे में सुनिश्चित हो पाएंगे कि आपका सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ। तो उस डेढ़ दो महीने को बर्बाद करने से अच्छा है कि आप तुरंत जो है दो तीन दिन का रेस्ट कर कर मुख्य परीक्षा की तैयारी में लग जाएं। उसके लिए अगर आपने अभी से एक घंटा पढ़ा होगा तो ये आपके लिए जो है बहुत ही प्लस पॉइंट होगा। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपको बिल्कुल एक नई धारा में जो है चलने की जो है आपको जो है जो आवश्यकता पड़ रही है। और इस पाँच घंटे में जो जीएस का पाँच घंटा है, इसमें से आपको डेडिकेटेड जो है कम से कम 45 मिनट जो है करंट अफेयर्स पढ़ना है, ये भी ध्यान रखिएगा। नौकरी जो लोग कर रहे हैं, जिनके पास चार से पाँच घंटा ही कुल पढ़ाई के लिए है, उनको भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप पहले से तैयारी भी कर रहे हैं, मुझे पता है। तो आप पहले से कुछ कुछ ही लोग ऐसे हैं जो नौकरी के साथ पहले से तैयारी नहीं कर रहे हैं, एकदम से आज उनके विचार आए, ऐसी स्थितियां जो है कमी है। तो आप कम से कम पाँच घंटे का अपना डेली शेड्यूल जो है ये आपको निकालना होगा, तभी आप जो है ईमानदारी से इस परीक्षा को जो है टैकल कर पाएंगे। पाँच घंटे से कम में आपका काम नहीं चलने वाला है। इस पाँच घंटे में चार घंटे आपको जो है जीएस, करंट अफेयर्स और उसी में आपको समय निकाल के कम से कम हफ्ते में एक दिन आपको मेंस के कोर्स को पढ़ना होगा और जो है पाँच घंटे में एक घंटा डेली हिंदी को पढ़ना होगा। और हिंदी को पढ़ना है, लिख लिख के पढ़ना है। मैं जब वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि की बात करता हूँ तो ये नहीं कि आप उसको रट रहे हैं कि जो है उज्ज्वल कैसे लिखा जाता है, प्रज्वलित कैसे लिखा जाता है। आंखों से मत देखिए, उसको लिखिए, बीस बार लिखिए उसको, जब तक आप जो है उसके लिए अभ्यस्त ना हो जाइए। क्योंकि जब वहाँ पर आप प्रज्वल शब्द देखेंगे तो कहीं पर दो जा दिया होगा, कहीं पर एक पूरा जा दिया होगा, एक आधा जा दिया होगा, आप इतना ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे जब तक आप इस चीज़ को लिख के नहीं रखेंगे पहले प्रैक्टिस में। इसलिए कॉपियां भर डालिए, कोई दिक्कत नहीं, रफ कॉपी लीजिए। वाक्य वर्तनी शुद्धि को कम से कम जो है हर वो शब्द जो आपको लगता है कि आप गड़बड़ कर सकते हैं एग्जाम में, उसको दस दस बीस बीस बार लिखिए। जब आप खुद से लिखे रहेंगे तो आपका जो है खुद ही जो है कलम चल जाएगा वहाँ पर जो है कि हाँ यही वाला सही होता है और बाकी सब गलत लिखे रहते हैं, लिखे हुए हैं। विलोम शब्द अपेक्षाकृत आसान माना जाता है। विलोम शब्द में जो है आपको करना यह है कि जो भी शब्द पढ़िए उसको जो है अपने शब्दकोश से, मतलब सबको नहीं, मतलब विलोम का मतलब यह है कि अगर आप सौ शब्द पढ़ रहे हैं तो मैं आपसे अपेक्षा करता हूं कि आपको सत्तर शब्दों की, ये कम से कम अपेक्षा आपसे करता हूं कि सत्तर शब्दों की मीनिंग आपको पता है।
सत्तर शब्दों की मीनिंग पता है, तीस की आपको नहीं पता होगी। और जिस तीस की नहीं पता है आप शब्दकोश खोलिए, नहीं आपके पास किताब है आप ऑनलाइन जो है बहुत सारी डिक्शनरीज हैं उसमें डालिए और उसका जो है अर्थ समझिए। अज्ञ क्या है, प्रज्ञ क्या है, अज्ञानी और इस तरह के इतने सारे शब्द आपको मिलेंगे जो बहुत कंफ्यूजिंग हैं। तो आप जब तक उसका अर्थ नहीं समझेंगे, आपके मन में जो है उसका जो है एक, एक सही मीनिंग नहीं होगा, आप उसका सही विलोम नहीं दे पाएंगे। क्योंकि विलोम में भी जिस शैली में आपसे विलोम शब्द पूछा जाता है उसी शैली में आपको उसका रिप्लाई देना है। राजा का कई तरह का विलोम हो सकता है, राजा का रंक हो सकता है, राजा का रानी हो सकता है, लेकिन आपको जो सबसे सटीक वहां पर चुनना है जो जितने भी विकल्प वहां पर दिए हुए हैं उसमें से, तो आपको हर शब्द का जो है सही मीनिंग पता होना चाहिए, तभी आप जो है विलोम शब्द जो है अच्छे से और पूरे कॉन्फिडेंस से कर पाएंगे। मेरी बात मुझे लगता है आप समझ गए होंगे। शब्दकोश का जो मैं बार-बार जिक्र करता हूँ, डिक्शनरी हिंदू टी हिंदी की जो मैं डिक्शनरी की बात करता हूँ, वो इसीलिए करता हूँ कि जो शब्द आपको नहीं पता है, जैसे इस बार एक शब्द आया था देदीप्यमान, RO में जो है एक शब्द आया था देदीप्यमान, कितने लोगों को उसका जो है वो पता था? हो सकता है उसके आसपास का अर्थ पता हो आपको, जो है जो दीपक के समान जो है प्रकाशित हो, तो ये किसी की यश कीर्ति को बताने के लिए किया जाता है। तो अगर आपको देदीप्यमान का अर्थ नहीं पता है तो आप उसका विलोम कैसे बता सकते हैं? मेरा कहने का आप मतलब समझ रहे होंगे। तो इसलिए मैं चाहता हूं कि आप जो है शब्द को दिल से याद करें, मतलब दिल से उसको समझें कि इसका वास्तविक अर्थ क्या है। और इससे जो है एक फ़ायदा और होगा, यहाँ पे विलोम का फ़ायदा होगा, मेंस में भी आप विलोम शब्द सेम लिखेंगे उसका फ़ायदा होगा। साथ में जब आपका शब्दकोश बढ़ेगा, क्योंकि जब हम बात करते हैं निबंध लिखने की, तो जितना बढ़िया हमारा शब्दकोश होता है, हम जितना डाइवर्स तरीके से जो है अपने जो है अपने शब्द ज्ञान को यूज़ कर सकते हैं, वोकैबुलरी को वहाँ यूज़ कर सकते हैं, वही आपका वहाँ पर परीक्षण होता है। क्योंकि किसी भी चीज़ को लिखने के जो है पचास शब्द हो सकते हैं, आप कौन सा बेस्ट शब्द जो है चुनते हैं उसमें ये प्रभावित करता है एग्जामिनर को। तो यहाँ पर जो है विलोम शब्द की बात हो गई। और जो पढ़िए उसको उस हफ्ते, एक हफ्ते मान लीजिए आपने जो है दो सौ विलोम शब्द पढ़े, तो एक हफ्ते बाद जो है यानी एक संडे का दिन या कोई भी दिन, ये आपके ऊपर है, एक निर्धारित कर लीजिए कि आपको पहले उसको रिवीजन करना है। आप जितना पढ़िए उसको रिवीजन करिए, रिवीजन नहीं करेंगे तो आप निगेटिव मार्किंग के EXAM में नहीं निकाल पाएंगे, ये विश्वास रखिए। मैं आपको डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं आपको ये मोटिवेट कर रहा हूं कि रिवीजन ही सफलता का राज है। जितने भी लोग सेलेक्ट हुए हैं, आप सबका इंटरव्यू देखिए, आप सबसे बात करिए, जितना ज़्यादा रिवीजन पढ़िए कम, रिवीजन ज़्यादा करिए। जो आपने पढ़ा है उसमें से आपको नहीं गलत करना, जो आपको नहीं आता उसको ईमानदारी से स्वीकार कीजिए कि ये मैंने नहीं पढ़ा है, मुझे नहीं आता, मैं इसको छोड़ रहा हूँ। लेकिन जो आपको आता है उसको आपको जो है ऑनेस्टली ये उसको सुनिश्चित करना पड़ेगा कि आपको आता है तो वो 100% आता है, वो आपका गलत नहीं होना चाहिए। पढ़िए, रिवीजन करिए, अपना खुद का टाइम टेबल बनाइए। मेरा, मेरा जो है, मैं तो एक जो है आपसे एक आदर्श बात कर रहा हूँ, आपकी परिस्थितियाँ अलग हो सकती हैं, आपके घर में अलग तरह की समस्याएँ हो सकती हैं, आपके साथ कुछ और समस्याएँ हो सकती हैं, आपके साथ कोई शारीरिक परेशानी हो सकती है। अपना शेड्यूल, अपना टाइमिंग खुद पढ़ाई बनाइए जो है, और उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करिए। 2021 अगर आपको जीतना है, 2021 की इस जंग में आपको जो है फतेह करनी है, तो आपको अपना जो है टाइम टेबल खुद डिसाइड करके और उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना होगा। और कभी भी निराश मत होइए। बहुत से जीवन में समय आते हैं कि ऐसा लगता है कि मैं 2-3 दिन नहीं पढ़ पाया, कुछ फंक्शन हो गया या कुछ, अ, कोई मिसहैपनिंग हो गई, कोई बात हो गई, तो ये नहीं कि मैं 3 दिन नहीं पढ़ पाया, अरे अब तो मेरा सब गड़बड़ हो गया। चलिए ठीक है, जहाँ से भी आप शुरुआत करेंगे, अगर आपने एक ईमानदार शुरुआत की है, मान लीजिए आप आज इस वीडियो को देख के पढ़ना शुरू कर रहे हैं, तो आज से ही जो है आप जीत जाएंगे। लेकिन आप शुरुआत तो कीजिए, एक ईमानदार प्रयास कीजिए जो है आप। उसके बाद जो है सबसे बेहतरीन सेगमेंट है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं, जैसे आप विलोम को पढ़ते आ रहे हैं, अच्छे से तैयार करिए, बहुत ज़्यादा शब्द भी नहीं होते, 400-500 शब्दों में ही सब होता है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने भी पहले बताया था जब बुक, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन घटना चक्र या किसी भी किताब से अच्छे से पढ़ लीजिए, उसमें से भी आपको एक भी जो है गलत नहीं करना है। रिपीट अगर होगा 30% से 35% तक रिपीटेड शब्द होते हैं या उन पे बेस्ड जो है क्वेश्चन रिपीटेड वाले पर ही आते हैं, इसलिए घटना चक्र का जो है रिवीजन मस्ट है, साथ में पूर्वालोकन का। तत्सम और तद्भव, यहां पर जो है आपको ब्रेन यूज करना होगा। रटना अलग है, मान लीजिए आपकी रटने की क्षमता है आप रट लीजिए, लेकिन शब्द को समझिए। मैंने वीडियोस में भी अपने हिंदी के जो मैं 33 वीडियो की श्रृंखला की बात करता हूं, उसमें तत्सम और तद्भव के कुछ सामान्य नियम होते पहचानने के, कि अगर जो है ससी वाला सा है तो तत्सम होगा कि तद्भव होगा, षटकोण वाला है तो क्या होगा, चांद बिंदु लगी है तो तत्सम होगा या तद्भव होगा, विसर्ग लगा है या जो है अनुस्वार लगा है, तो ये कुछ उसके बेसिक नियम हैं जो हमारे ई बुक में अच्छे से दिए हुए हैं, बाकी अन्य Books में भी दिए हुए हैं। पहले उनके बेसिक्स नियमों को समझिए, उनको दिमाग में बैठा लिए, क्योंकि यहाँ पर अब EXAM जो है ऑड वन आउट वाले आते हैं। इन तीन में से कौन सा तत्सम नहीं है, इन तीन में से कौन तीन को हटा दीजिए, चौथे में से चौथा कौन सा तत्सम है। अब इस तरह के प्रश्न आयोग जो है दिन पर दिन जो है अपने तरीकों को बदल रहा है और आपको अपनी स्टडी का तरीका बदलना पड़ेगा। आप केवल जो है सीधे फ्लैट याद करके जो है एक तरफ जो है तत्सम एक तरफ तद्भव को नहीं जो है बैठ सकते हैं। आपको जो है उससे जुड़े हुए शब्दों को, और जिस शब्द के बारे में आपको ना पता हो, मैं फिर से कह रहा हूं, जिस शब्द की आपको मीनिंग नहीं पता है उस शब्द की मीनिंग दोस्तों पता करिए, उसको पढ़िए, उसको ढूंढिए शब्दकोश से। थोड़ा सा समय लगेगा, मैं मानता हूं एक शब्द आपको जो एक शब्दकोश में ढूंढने में दस मिनट लग सकता है, लेकिन वो दस मिनट में जो आप एक शब्द ढूंढेंगे उसके चक्कर में आप बीस शब्दों को और नज़र पड़ेगी आपकी, और जो ढूंढ के आपने पढ़ लिया वो जीवन में कभी नहीं भूलेंगे। इसके बाद आते हैं विशेष्य और विशेषण। इसके बिल्कुल स्थापित नियम हैं। वीडियो को हमारे देखिएगा, जो लोग कोर्स में हैं उनको तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं, वहाँ पर वीडियो है और सारा मटेरियल ई बुक का दिया हुआ है। बिल्कुल आराम से जो है विशेष क्या होता है, विशेषण क्या होता है, किस तरह से विशेष का विशेषण में परिवर्तन होता है, उसके कुछ नियम हैं, वो सब जो है देखिए। पर्यायवाची शब्द यहाँ पर मैं विशेष रूप से आपको बता रहा हूं। आपको लगता होगा कि पर्यायवाची तो एक के जो है बीस बीस दिए हुए हैं, मुझे याद कैसे होंगे, लेकिन पर्यायवाची में भी वही बात है। पर्यायवाची में क्या है, जब तक आप चीज़ों का जो है अर्थ नहीं समझेंगे, पीताम्बर क्या होता है आपको अर्थ नहीं पता है और आपने जो है उसका जो है रट लिया कि जो है ये इनका पर्यायवाची होता है, तो सबसे पहले जिन शब्दों का अर्थ नहीं पता है दस मिनट वहाँ पर ठहरिए, उसका शब्दकोश से शब्द अर्थ ढूंढ के अपना गोला बना के अलग से उसको नोट कर लीजिए। पर्याय का मतलब ही होता है कि आपको मीनिंग पता होनी चाहिए। ज़्यादातर सब शब्द संस्कृत में है, कामदेव के जो है मनसेज और ये सब शब्द हैं, आपको पता ही नहीं जो है कि ये कामदेव का पर्यायवाची है तो क्यों है। तो पर्यायवाची तो आपको याद तो करना ही है, लेकिन अगर आप उसके समझ के उसके अर्थों, उसके मूल अर्थ को भी याद रखेंगे तो आप कभी नहीं भूलेंगे और आप कंफ्यूजन की स्थिति में नहीं पड़ेंगे। पर्यायवाची में एक सावधानी रखिएगा जब भी शुरुआत करिएगा, बहुत लंबी लिस्ट होती है, हमारी ई बुक में भी ठीक ठाक मात्रा में दिया हुआ है, लेकिन सबसे पहले आपको जितने भी संज्ञा शब्द हैं, देवी देवताओं के नाम, स्थानों के नाम, पशु पक्षियों के नाम, जितने भी भगवान के नाम हैं, जितने भी संज्ञा शब्द होते हैं, अस्सी परसेंट सत्तर परसेंट जो है पर्यायवाची उन्हीं के पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा बाकी जो इंपॉर्टेंट है वो जो है आप पढ़िए। और ई बुक में हमारी जो है एक और जो है हमने प्रयोग किया था, हमने अनेकार्थी शब्द दिए थे। अब आप लोग का फ़ोन आता है, मैसेज आता है कि सर अनेकार्थी तो जो है Syllabus में नहीं है, सर ये आपने क्यों उसमें लिख रखा है, क्या ये भी याद करना पड़ेगा। दोस्तों, पर्यायवाची और अनेकार्थी निश्चित रूप से अलग हैं, इससे कोई इनकार हम नहीं कर रहे हैं, लेकिन अनेकार्थी क्यों दिए जा रहे हैं? आप देखिए, आप इस समय का Exam के पेपर को देखिए, तीन पर्यायवाची शब्द ऐसे दिए जाते हैं जो एक दूसरे के अनेकार्थी होते हैं, चौथा उससे अलग होता है और यही पूछता है कि इनमें से कौन सा इसका पर्यायवाची नहीं है। तो आप ये कैसे डिसाइड करेंगे कि तीन शब्द जो है आपस में समानार्थी कौन से हैं? ये तो आपको अनेकार्थी पढ़ के ही पता चलेगा। सारंग के सत्रह अठारह पर्याय समान अनेकार्थी शब्द होते हैं, सारंग के सत्रह अठारह जो है होते हैं, आप कहीं भी देख लीजिएगा किसी भी बुक में। आ, तो मान लीजिए सारंग के जो है तीन जो है वहां पर दिए हुए हैं शब्द, अनेकार्थी शब्द आपके जो है उसमें लिखे हुए हैं, चौथा एक अलग कर दिया। अब इसे पूछेगा आपसे क्वेश्चन, निम्न में से सारंग का पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कौन सा नहीं है? तो अगर आपको सा, सारंग के अनेकार्थी शब्द नहीं पता है कि सारंग किन किन का होता है, तो आप कैसे जो है ये डिसाइड करेंगे कि कौन सा इसमें से नहीं है। इसीलिए जो है मैंने ई बुक में जो है ये डाला है, जिससे आपको हर चीज़ का अनेकार्थी भी पता हो। अनेकार्थी शब्द आपस में पर्यायवाची नहीं होते एक दूसरे के, लेकिन जिसके वो पर्या अनेकार्थी शब्द जो है पर्यायवाची, जिसके वो जो है अनेकार्थी होते हैं उसके वो पर्यायवाची होते हैं। उदाहरण मैं यहीं पर बता दूं, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज जाएंगे। मान लीजिए सारंग शब्द है, अब ये मोर का पर्यायवाची है और जो है इसके अलावा जो है हाथी, कोयल, कामदेव, सभी का ये जो है अनेकार्थी शब्द है। तो मोर और हाथी आपस में पर्यायवाची नहीं हुए, हाथी और कोयल आपस में पर्यायवाची नहीं हुए, कोयल और कामदेव आपस में पर्यायवाची नहीं हुए, लेकिन सारंग के ये सभी जो है पर्यायवाची हैं। ठीक है, यही मेरा समझाने का मतलब है कि अगर आपसे पूछ लिया गया कि सारंग के निम्न में से कौन से पर्यायवाची नहीं है, मान लीजिए यहाँ मोर की जगह कोई और ऑप्शन हो तो आपको बताना पड़ेगा कि ये वाला जो है नहीं है। ठीक है, तो अनेकार्थी का ये महत्व है। कोई भी चीज़ आपको दी गई है बहुत सोच समझ के, बहुत रिसर्च के बाद जो है दी गई है। तो दोस्तों मुझे लगता है हिंदी के बारे में आपने समझ लिया होगा, और हिंदी में पचपन प्लस आपको यही जो है सफलता दिलाएगा। हमेशा इस रणनीति का पाल-, पालन करिए कि आपको किसी भी हालत में पचपन प्लस जाना है। जीएस की जो आपकी कमजोरी है, जीएस की जो अनिश्चितता है पेपर की, उसको हिंदी ही जो है कवर करेगा। साफ सुथरे छः टॉपिक हैं, सबके दस दस प्रश्न हैं, आपके पास चार महीने का समय है। अगर आप जो है बीस-बीस दिन में भी जो है कि टॉपिक को कवर करते हैं, उसके बाद दस-दस दिन भी उसका रिवीजन करते हैं, जो है दो-दो बार रिवीजन करते हैं, तो आपका ये पूरा कवर हो जाएगा। और चाहे आप इसको दो घंटे का समय दें, अपने हिसाब से बांटें, वैसे दो घंटा मिनिमम हिंदी आपको पढ़नी चाहिए। और शुरुआत जो है मैं सबसे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को, या तो विलोम आप पढ़ रहे हैं किसी किताब से तो साथ में विलोम के सारे जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को वहीं पर देखते चलिए। तो ये अब दोस्तों हिंदी की बात हो गई, मुझे लगता है हिंदी का आपका मामला क्लियर हो गया। ये जो मैं किताबें जो है आपको मैंने बताई वो यहाँ पर फ़ोटो के माध्यम से, अगर आपको ज़रूरत हो तो आप जो है खुद इसमें जो है एक किताब जो है कृष्ण कुमार गोस्वामी साहब की भी जो है बहुत अच्छी किताब है, और किताबें तो यहाँ पर सभी अच्छी हैं। डॉक्टर राघव प्रकाश, हाँ, एक ये और बहुत ही जेंटल और बहुत ही मानक हिंदी के अनुसार लिखी गई किताब है, व्यवहारिक सामान्य हिंदी, डॉक्टर जो है राघव प्रकाश और डॉक्टर सविता पाईवाल की जो है, आप इसको भी एक ऑप्शन के तौर पे ले सकते हैं। इसमें कोई भी जो है आप कोई संदेह नहीं कि आप इसको जो है ना लें। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं 140 नंबर के लिए। अब 140 नंबर का हमारा जो है डिस्कशन शुरू होगा, 140 क्वेश्चंस। तो 140 में 30 से 35, ये 25 से 30 भी हो सकता है, थोड़ा सा वेरिएशन होता है, लेकिन ये मानिए जो है कि 25 से 35 तक एक रेंज है, करंट अफेयर्स निश्चित रूप से आएगा। तो यहाँ पर जो तुरुप का इक्का है वो करंट अफेयर्स है। आज से, अभी से करंट अफेयर्स को पढ़ना शुरू करिए। मैं सबसे पहले करंट पे ही डिस्कशन कर लूँ, फिर मैं बाकी सब्जेक्ट्स पे आऊँगा। करंट अफेयर्स को अभी से अच्छे से पढ़ना शुरू करिए। और अब प्रश्न जो है बहुत अच्छे क्वालिटी के आ रहे हैं, जितने भी इंटरनेशनल इवेंट्स हैं, जितने भी इंटरनेशनल समिट्स हैं, और ख़ासकर जो है प्रश्न द हिंदू, बिजनेस, बिजनेस टाइम्स और इकोनॉमिक्स टाइम्स, इस तरह के जो स्टैंडर्ड न्यूज़पेपर्स हैं उनकी जो हेडलाइंस है उनसे सीधे-सीधे भी प्रश्न आ जा रहे हैं। तो अगर आप द हिंदू पढ़ सकते हैं तो निश्चित रूप से जो है आपको उसका, आप, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप पूरा अखबार पढ़िए, आप किसी भी ऐसे जो है माध्यम को फॉलो कर लीजिए जो आपको द हिंदू का जो है जीस्ट देता हो, आप उसको जो है तैयार करिए। साथ में अगर आप एक राष्ट्रीय अखबार दैनिक जागरण जैसा भी जो है पढ़ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है उसका, लेकिन आर्थिकी वाला पेज जो आप लोग स्किप कर जाते हैं आखिरी में कि शेयर बाजार कौन देखे और क्या जो है आर्थिक जगत में कौन देगा, आर्थिकी वाला पेज जो है उसका बहुत महत्वपूर्ण है, उसको मत छोड़िए। क्वेश्चन वहीं से निकल के आ रहे हैं, सारी जो है जितने भी बड़े-बड़े सूचकांक हैं सब आर्थिकी वाले पोर्शन में छप जाते हैं और आप उसको स्किप कर जाते हैं क्योंकि वो लास्ट में पड़ता है। तो आर्थिकी वाला जो है ध्यान रखिए। इसके अलावा जो है आपको अब आपका 1 अगस्त को EXAM है, तो अधिकतम, मतलब मैं हद से हद बात कर रहा हूं, 10 जुलाई तक का जो है आपसे करंट अफेयर्स पूछा जा सकता है। 10 जुलाई से ऊपर का करंट अफेयर्स आपसे नहीं पूछा जाएगा अगर आपका 1 अगस्त को EXAM है। वैसे तो जुलाई पूरा भी नहीं आएगा, लेकिन मैं अधिकतम की यहाँ पर बात लेके चल रहा हूँ, कहीं पर भी थोड़ा सा रिस्क उठाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो है परीक्षा आपके जीवन का प्रश्न है, तो एक दस जुलाई तक का आप मान के चलें आपको कवर करना है। कब से? पिछला 9 महीना ले लीजिए बस। तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून और जुलाई को आप लगभग छोड़ ही रखिए, तो 6 महीना ये हो गया। और 2020 के आखिरी के 3 महीने, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। और इसमें भी जो मैक्सिमम आपको पढ़ना है वो 1 जनवरी से पढ़ना है। मतलब 2020 के आखिरी के 3 महीने तो आपको पढ़ने ही हैं, लेकिन उसको बहुत ज़्यादा जो है फोकस्ड होके नहीं पढ़ना है। आपको इतनी इस तरीके से पढ़ना है कि आपको जो है, क्योंकि आपने निश्चित रूप से किसी न किसी EXAM के लिए पढ़ा पढ़ा होगा तो उसको रिवाइज कर लीजिए। और उसमें से जो आउटडेटेड हो गई, जैसे मान लीजिए कोई सूचकांक है वो बदल गया, कोई रैंकिंग आई थी वो बदल गई, कहीं के प्रधानमंत्री की नियुक्ति हुई थी अब दूसरे आ गए, तो उन सब चीज़ों को वहाँ पर छोड़ दीजिए। उसमें से जो चीज़ें स्टैटिक हो गई हैं, जैसे मान लीजिए कहा गया कि भारत का पहला तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित हुआ, तो वो पहला तो पहला ही रहेगा ना, उसको आप नहीं भूल सकते हैं, वो बदलेगा नहीं। तो आप उस तरह के करंट अफेयर्स को निश्चित रूप से याद रखिए। तो अक्टूबर से दिसंबर 2020 कवर कर लीजिए एक सरसरी निगाह से अच्छी तरीके से है, और अच्छे से पढ़ना शुरू कीजिए 1 जनवरी से। और उसके बाद जो है अप्रैल से लेके जून तक का जो है ये बहुत अच्छी तरीके से, मतलब 1 जनवरी से जनवरी, फरवरी, मार्च, मार्च तक का जो है आपको अच्छे से पढ़ना है, गहनता से पढ़ना है। मार्च के बाद अप्रैल से लेके मई, जून और 10 जुलाई तक, चलिए 10 जुलाई लिख ही देते हैं, 10 जुलाई तक इसको जो है बिल्कुल आईसीयू इंटेंसिव केयर यूनिट वाला जो है मतलब पढ़ना है कि इसमें से कुछ छूटने ना पाए, ये जान लीजिए कुछ भी ना छूटने पाए। जो 60% करंट अफेयर्स आपका आएगा वो यहाँ से आएगा, जो 20% करंट अफेयर्स आएगा वो आपका यहाँ से आएगा, और बचा हुआ 20% जो है यहाँ से आएगा। तो बस मैं आपको इशारे में समझा दिया मैंने कि आपकी जो है इंटेंसिटी और जो है ग्रेडियंट क्या होना चाहिए, जो है कि किस महीने का करंट अफेयर्स आप जो है किस संजीदगी से पढ़ रहे हैं, इस पर जो है ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
अब मैगजीन्स की बात आती है, बाज़ार में बहुत सारी मैगजीन्स हैं, समसामयिक घटनाक्रम है, घटना चक्र की आती है, दृष्टि की आती है, बाकी बहुत सारी जो है और आती हैं, क्रॉनिकल आती है, प्रतियोगिता दर्पण आती है। आप किसी भी एक मैगजीन को जिस पे आपका विश्वास हो, जो आप पढ़ते आ रहे हो, उसको मंथली ले लीजिए। उसके अलावा अगर आपको हम पे विश्वास है तो हमारी मंथली ई मैगजीन जो है सफिशियंट है, और इसलिए सफिशियंट है क्योंकि उत्तर प्रदेश का स्पेशली करंट अफेयर्स कोई मैगजीन जो है यूपी में नहीं छापती है। अगर छापती है तो एक पन्ने में या आधे कॉलम में उसको छाप के ख़त्म कर देती है। और हम छः से सात पन्ने कम से कम पचास पॉइंट्स को जो है एलेबरेट करके जो है उसमें देते हैं, जो आपके यूपी जी के, यूपी के सारे एग्ज़ाम, यूपी के करंट अफेयर्स सबको जो है पूरी अच्छी तरह से कवर करती है। तो आप हमारी जो है ई मैगजीन जो मंथली है उसको लीजिए, बहुत इजी है पीडीएफ, जो हमने नंबर आपको दिखाया था शुरू पे उस पर आप कॉल करके पूछ लीजिए। और आप चाहें तो जो है यहाँ से लेके मतलब पूरा अक्टूबर नवंबर दिसंबर 2020 से लेके अभी तक की सारी मैगजीन्स ले लीजिए। उसमें आर्थिकी वाला विशेषांक, यूपी बजट, सब कुछ जो है आपको जो है सब कवर हो जाएगा, कुछ भी अलग से आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, उसके साथ जो है आप अपनी जो है एक संतुष्टि के लिए जो है आप अखबार पे भरोसा कर सकते हैं या कोई एक मैगजीन जिसको आप जो है और अच्छा मानते हैं उसको ले लीजिए, इसमें कोई आपत्ति वाली बात नहीं है। तो मुझे लगता है कि करंट अफेयर्स के लिए अभी फ़िलहाल इतना डिस्कशन जो है पर्याप्त है और सब कुछ जो है जो आप जानना चाह रहे होंगे मैंने बता दिया है। अभी करंट अफेयर्स के आगे मतलब जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको भी मैं आपको दिखाऊंगा कि ज़्यादा कहाँ से आता है, वो जो है देखेंगे। तो ये है Syllabus. Syllabus को मुझे लग, नहीं लगता कि मुझे पढ़ने की आवश्यकता है, काफ़ी देर से आप इसको देख रहे हैं। और Syllabus को बिल्कुल दिलो दिमाग में बैठा लीजिए, Syllabus के अकॉर्डिंग पढ़ना है। पहले थोड़ा सा हम ट्रेंड समझते हैं Exam का। हालांकि ट्रेंड जो है बहुत जो है बहुत ज़्यादा वोलाटाइल है, बहुत ज़्यादा जो है फ्लेक्सिबल है, कोई एक बहुत सेट पैटर्न नहीं आता। लेकिन आखिरी में अभी मैं आपको एक जीस्ट बताऊंगा कि वो टॉप के पांच सब्जेक्ट्स कौन से हैं जो आपको जो है सबसे पहले कवर करके उनको ख़त्म करना है, उनको रिवाइज कर लेना है। देखिए ये 2016 प्रीलिम्स जो अभी 2020 में हुआ है, जिसका मेंस का भी लेटेस्ट रिजल्ट आया है, उसकी हम बात करते हैं। अभी का सबसे लेटेस्ट Exam यही हुआ है RO प्री का। तो भारतीय इतिहास इसमें 20 प्रश्न आए थे। जीरो का मतलब एंशिएंट हिस्ट्री जीरो, आठ जो है मिडिवल, बारह जो है मॉडर्न हिस्ट्री। तो समझने के लिए काफ़ी है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो है हिस्ट्री में सबसे बड़ा जो है योगदान देता है। फिर कला संस्कृति को हमने अलग कर लिया, वैसे इसके साथ ही जो है जोड़ा जाता है, दो प्रश्न इसके साथ आए थे। विश्व एवं भारत का भूगोल सत्रह क्वेश्चन आप अपने आप में देख सकते हैं कितना बड़ा ये सेगमेंट है। इसके बाद अब हम साइंस की बात करेंगे तो साइंस से इस बार अपेक्षाकृत कम क्वेश्चन आए थे, लेकिन इसको कम आंकने की आवश्यकता नहीं है, नौ क्वेश्चन आए थे।
इकोनॉमिक्स से आठ क्वेश्चन आए थे, लेकिन वो आठ क्वेश्चन में करंट अफेयर्स जो है सबसे ज़्यादा था। स्टैटिक जो इकोनॉमिक्स है वो कम थी। पॉलिटी आठ क्वेश्चन आए थे। उत्तर प्रदेश जो है विशेष, जिसमें उत्तर प्रदेश का समसामयिकी भी था, और जो लोग हमारी मैगजीन्स को फॉलो कर रहे थे उन्होंने बहुत अच्छा जो है इसमें अटैम्प्ट किया था। सोलह मैंने इसका सॉल्व भी कराया है, आप देख सकते हैं, और वहाँ पर आपको बताया भी है कि कहाँ पर जो है हमारी मैगजीन से क्वेश्चन डायरेक्ट आए थे। पर्यावरण के साथ जनगणना के तीन, कृषि के पाँच, करंट अफेयर्स, हालांकि लिखा नीचे है लेकिन तुरुप का इक्का यही है। देखिए 26 क्वेश्चन आए थे, और अगर इकोनॉमिक्स वाले जो करंट अफेयर्स को भी जोड़ लें तो ये आंकड़ा जो है 30 के ऊपर निकल जाएगा, लेकिन वहाँ पर चूंकि हमने इसको इकोनॉमिक्स में दिखा दिया है तो आप ये मान के चल सकते हैं कि 30 प्लस जो है ये करंट अफेयर्स जो है था। पाँच जो है मिसलेनियस क्वेश्चंस थे, और रीजनिंग चौदह क्वेश्चन, जिसमें मैथ, वैसे रीजनिंग ही आती है, कुछ क्वेश्चन कभी-कभी ऐसे लगते हैं कि वो मैथ के हैं, लेकिन होते वो बेसिकली जो है रीजनिंग के हैं। तो रीजनिंग मैथ जो है उस, वो पूरा उसमें कवर हो जाता है। अब थोड़ा और पीछे चलते हैं, 2010 के जो है प्रीलिम्स और EXAM की बात करते हैं। 2010 का ये ट्रेंड देख लीजिए आप, जो है इतिहास, भूगोल, बड़े-बड़े सेगमेंट्स पे एक नज़र डाल लीजिए। 2010 में एक स्पेशल EXAM हुआ था। इसके बाद देखिए ये पूरा जो है बना हुआ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आपको जो है अपना स्वयं का जो है कोई विश्लेषण करना हो। वैसे जो इसकी मोटी-मोटी बात है वो मैं बस आगे वाली जो है स्लाइड में आपको बताने जा रहा हूँ। ये सारे EXAM जो है 2010 से लेके अब तक के सारे प्रीलिम्स EXAM के जो है पूरा, और इसी विश्लेषण के आधार पर ही हम अपना कोर्स भी बनाते हैं, क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि जो है आयोग का ट्रेंड क्या चल रहा है। अब जो है सब्जेक्ट वाइज हम प्रायोरिटी लिस्ट की बात करते हैं, तो ये जो प्रायोरिटी है ये 2010 से अभी तक जितने भी EXAM हुए हैं सबका औसत जो है परसेंटेज में निकालकर जो है हमने बनाया है, आपको दिखाने के लिए, समझाने के लिए। सबसे ज़्यादा प्रश्न जो है 140 क्वेश्चन में लगभग 16% प्रश्न जो है औसतन जो है ज्योग्राफी से पूछे जाते हैं। तो ज्योग्राफी एक महत्वपूर्ण सेगमेंट हो गया। 13% करंट अफेयर्स है। करंट अफेयर्स 13% इसलिए आपको दिख रहा है क्योंकि जो 2013 और 14 तक के EXAM थे तब करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बहुत कम आते थे। इधर करंट अफेयर्स का जो है दुगना हो गया है फ्रीक्वेंसी। तो अगर इस 13 को अब आप ये माने कि ये 17-18% है तो वो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। तो इसको ये मत समझिएगा, वैसे जो है टॉप पर जो है यही होना चाहिए, लेकिन अब एक जो है एक्सेल में गणितीय तरीके से उसको निकाला गया है तो इसी तरह से दिखेगा। साइंस एंड टेक्नोलॉजी 12% क्वेश्चंस लगभग आते हैं।
आधुनिक भारतीय इतिहास के 10 परसेंट, उसके बाद अर्थव्यवस्था और जिसमें करंट अफेयर्स के सबसे ज़्यादा। फिर तर्क शक्ति से निश्चित है कि 12 से 15 क्वेश्चन जो है मैथ रीजनिंग का जो है मिक्सचर आता है। जनसंख्या एवं नगरीकरण, ये एक चौंकाने वाला टॉपिक है हमारे जो है RO/ARO में। अगर पिछले एग्जाम्स के आप पेपर देखें तो ऐसे ऐसे ईयर्स आए हैं, सत्रह क्वेश्चन एक साथ एक ही EXAM में, एक ही पेपर में जीएस के, केवल जनसंख्या नगरीकरण से। कभी तेरह क्वेश्चन, कभी पंद्रह क्वेश्चन, हालाँकि कभी सात क्वेश्चन भी आ जाते हैं। तो जनसंख्या और नगरीकरण को आप बिल्कुल भी अवॉइड नहीं कर सकते हैं, इसको विश्वास मान लीजिएगा। ये किस साल एकदम से ज़्यादा पूछ लेगा इसका कोई भी भरोसा नहीं है। फिर एंशिएंट से और मिडवल मिला के सात परसेंट, यूपी स्पेशल से छः परसेंट। और अब ये भी ध्यान रखिएगा यूपी स्पेशल का एक बार फिर से जो है फ्रीक्वेंसी बढ़ी है। ये तो पूरे 2010 से अब तक का जो है कैलकुलेशन है, लेकिन अगर इधर के दो तीन पेपरों की बात कर लें तो यूपी स्पेशल को पाँचवें चौथे नंबर पर इस तरह से जाना चाहिए। फिर राज व्यवस्था, पर्यावरण, पारिस्थितिकी और विविध, ठीक है। ये सब बताने का आपको मकसद क्या है? ये सब बताने का आपको मकसद ये है कि जो अब मैं कहने जा रहा हूँ उसको ध्यान से समझने का प्रयास कीजिए। आपके पास हम मान के चलते हैं कि अभी चार महीने हैं, अगर आप जो है इस वीडियो को आज देख रहे हैं जिस दिन जो है मैं ये बना रहा हूँ, तो चार महीने का समय है। और आपको जो है एक बात मैं फिर से कहूँगा कि कभी भी एक सब्जेक्ट को पकड़कर उसमें उलझने की आवश्यकता नहीं है। पता चला कि आप, आपने कहा कि आपके जीएस के आठ सब्जेक्ट हैं और आपने उठा लिया इतिहास। आप इतिहास लेके आप बैठ गए, प्राचीन, मध्यकालीन, आधुनिक, तीनों में आपने अपनी जी जान पूरी ताकत झोंक दी, सारा समय दे दिया और हो गए कितने महीने, डेढ़ से दो महीने आपने इतिहास पढ़ डाला। ठीक है, अब बढ़िया, आप इतिहास में माहिर हो गए, मास्टर हो गए इतिहास में। फिर आपको याद आया अरे EXAM तो दो महीने बाद है, अब बचे हुए सात सब्जेक्ट का क्या करेंगे? तो दोस्तों ये गलती कभी मत कीजिएगा, एक साथ तीन सब्जेक्ट, ये मेरा जो है मतलब स्पेशल आपसे जो है मतलब एक मूल मंत्र मान लीजिए जो है, या एक आपका मेंटर होने के नाते जो है मेरा एक अनुभव जीवन का मान लीजिएगा कि कभी भी सिंगल सब्जेक्ट लेके कॉम्पिटिटिव EXAM की पढ़ाई मत करिएगा। कम से कम तीन सब्जेक्ट, उसके फ़ायदे नुकसान दोनों हैं। फ़ायदे ज़्यादा हैं, एक तो विविधता रहती है, आप बोर नहीं होते हैं, आप एक के बाद एक बदलते हैं तो आपका मूड भी बदलता रहता है। आप इतिहास वाले माहौल से एकदम से आप साइंस पे आएंगे, एकदम से आप जो है पर्यावरण पारिस्थितिकी पे आएंगे, तो आपका इंटरेस्ट बना रहेगा पढ़ाई में। एक ही को लेके चलेंगे तो आप जो है उसमें बोर हो जाएंगे, और बोर होने के कारण जो है ऐसा नहीं कि आप पढ़ना छोड़ देंगे, आपको याद होना छूट जाएगा, आप याद नहीं कर पाएंगे जो आप पढ़ रहे हैं। इसलिए तीन सब्जेक्ट को जो है आप लेके चलिए। और मैं पांच सब्जेक्ट की एक प्रायोरिटी लिस्ट बता रहा हूं जिसमें करंट अफेयर्स के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, ये टॉप पे है। इसको आपको जैसे पढ़ना हो पढ़िए, बस ये समझ लीजिए कि आपको तीस प्रश्न इसी से मिलने हैं और वो तीस प्रश्न आपके गलत नहीं होने चाहिए, क्योंकि वो मैक्सिमम लोगों के सही होंगे और जो मैक्सिमम लोगों के सही होंगे वो आपके गलत नहीं होने चाहिए। दूसरे नंबर पर जो है जियोग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी को अच्छे से पढ़ लीजिए, प्रीवियस ईयर सारे क्वेश्चंस को देख लीजिए अच्छे से, और उसके आधार पर जो है अभी मैं Books की भी चर्चा कर दूंगा, क्योंकि आप लोग को, कुछ लोग को केवल Books के बारे में ज़्यादा इंटरेस्ट है जानने के बारे में, तो Books की भी बात कर लूँगा। तीसरा नंबर जो है हम कह सकते हैं science and tech. Science and tech, इसमें जो बायोलॉजी है साठ परसेंट पूछी जाती है, बाकी के चालीस परसेंट में फिजिक्स और केमिस्ट्री आता है। कभी-कभी बायोलॉजी सत्तर परसेंट आती है, फिजिक्स केमिस्ट्री तीस परसेंट में सिमट जाती है। तो ये इतना इशारा आपके लिए काफ़ी है कि आपको मेहनत किस पे करनी है, इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है, इसके आगे हम डिस्कस करेंगे। चौथे नंबर पे आपका आ गया भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, जिसको मैं यहाँ पर जो है मॉडर्न हिस्ट्री लिख रहा हूँ, वैसे वो आपके Syllabus में अलग से लिखा हुआ है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के रूप में। तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो है आपको ये पढ़ना है, ये इतिहास से अलग है, इसको मैं इतिहास में भी नहीं इंक्लूड कर रहा हूँ। तो ये हो गया। और इसके बाद जो है आपको, इसके बाद आपको जो है भारतीय अर्थव्यवस्था पढ़नी है और उसको करंट से समेटते हुए, उसमें आपको इस साल का जो बजट पारित हुआ है, इस साल की जो आर्थिक समीक्षा है, उसके आधार पर जितना विश्लेषण है, जितना भी आर्थिकी का जो है पार्ट है, जो भी जो है चाहे वो उत्पादन से संबंधित जो है डाटा हो, जो है भारत का जो है ट्रेड हो, विदेशी व्यापार हो, जो सर्वोच्च निर्यातक, सर्वोच्च उत्पादक, कृषि के क्षेत्र में, मिनरल्स और खनिज के क्षेत्र में, इस तरह के डेटा को जो है आपको प्रायोरिटी पे पढ़ना है और हमारी ई मैगजीन में जो है आपको ये पूरी तरह से मिल जाएगा। तो पांचवें नंबर पर आपको जो है इको को रखना है। ये केवल इसलिए मैं बता रहा हूँ, ये आपकी शुरुआत के लिए, ऐसा नहीं कि आप कुछ भी छोड़ सकते हैं, कुछ भी छोड़ना जो है संभव नहीं है, सब कुछ पढ़ना पड़ेगा। लेकिन अगर आप इनसे शुरुआत करेंगे तो आप जो है इतने में ही आप जो है लगभग लगभग जो है पैंसठ परसेंट कोर्स को कवर कर चुके होंगे। पैंसठ परसेंट आपको एक सौ चालीस नंबर में आप एक सौ, मतलब जो आपको, अ, कट ऑफ के करीब ले जाने वाला काम है वो इतने से आपका होने वाला है, लेकिन उसमें जो धक्का लगाने का काम है वो नीचे से होगा। कैसे होगा? इसके बाद सबसे आसान जो है उत्तर प्रदेश विशेष को उठाइए, यूपी स्पेशल को अच्छे से पढ़िए, अगर कोर्स में है तो बिल्कुल निश्चिंत न करिए, जो आपको नोट्स मिला है वो पर्याप्त है, आपको कोई किताब नहीं पढ़नी है। बाकी और किताबें क्या है वो आपको बता रहे हैं। इसके बाद भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था पूरी तरह से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे बेस। अगर आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तैयार हैं, इसमें कुछ भी बहुत जो है बदलाव वाली चीज़ें नहीं पूछी जाती हैं, उससे आपका जो है पॉलिटी के जो, जो भी नौ दस क्वेश्चन ग्यारह बारह क्वेश्चन आएंगे वो बिल्कुल जो है सीधे सीधे कवर हो जाएंगे। पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, जनसंख्या एवं नगरीकरण और जो है मिसलेनियस, जिसके लिए आपको ल्यूसेंट की ज़रूरत है। ल्यूसेंट में खासकर जो पीछे वाली टेबल्स बनी होती हैं जिसमें केवल फैक्ट फैक्ट छपा हुआ है, उसको पढ़ के दस पंद्रह पन्ना है दो और पाँच छः बार रिवाइज कर लीजिए, आपका मिसलेनियस वाला जो है सब कवर हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं। अब जो है साइंस की, सबसे पहले जो है प्राचीन भारतीय इतिहास की बात करते हैं। ये जो है कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, अब मैं बहुत ज़्यादा इसके बारे में जो है डिस्कस नहीं करूंगा। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप इसको ले लीजिए या वीडियो को पॉज करके आप जो है लिख सकते हैं। तो ये जो है कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक हैं जो प्राचीन भारतीय इतिहास से जो है रिपीटेडली पूछे जाते हैं। मैंने यहाँ पर वही लिखा है जो बार बार पूछे जाते हैं, बाकी ब-, और भी मिस-, बहुत सारे टॉपिक हैं जो पूछे गए हैं, लेकिन ये वो टॉपिक हैं जो लगातार जो है हर दूसरे साल तीसरे साल इनसे क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में आते रहे हैं। तो आप इसको जो है देख के नोट कर सकते हैं। और आप जैसे आप पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले इनको प्रायोरिटी दे दीजिए, बस इतना सा करिए, पढ़ना आपको सब कुछ है, प्रायोरिटी इनको दे दीजिए, जिससे आपको ये हो जाए कि आपका एक सेलेक्टेड स्मार्ट स्टडी पहले नज़र आनी चाहिए। आपका जो है जो महत्वपूर्ण परीक्षा की दृष्टि से जो चीज़ें महत्वपूर्ण हैं वो आपकी पहले तैयार हो जाएं। दो हज़ार सत्रह में देख लीजिए जो छः क्वेश्चन आए थे वो किस किस पे आए थे। इसी तरह दो हज़ार सत्रह मेंस में जो आठ क्वेश्चन आए थे वो किस पे आए थे एंशिएंट हिस्ट्री के, ये यहाँ पर पूरा जो है मैंने स्पष्ट रूप से लिख दिया है। मध्यकालीन इतिहास की बात कर लें, मध्यकालीन इतिहास में ये सब टॉपिक्स जो है बहुत ज़्यादा बार बार रिपीट होके जो है आपसे पूछे जाते हैं। ये आप इसको जो है नोट कर सकते हैं, चाहे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब बात आती किताबों की। अगर आप किताब जानने में इंटरेस्टेड हैं तो सबसे बेहतरीन अगर इतिहास का कुछ है नौ से बारह तक की एनसीईआरटी, दैट्स इट, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। नौ से बारह की एनसीईआरटी पढ़िए, घटना चक्र पूर्वावलोकन से जो है सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए। ये जो है आपके लिए हिंदी मीडियम है, इंग्लिश मीडियम है, उसके अकॉर्डिंग जो है आप इसको ले सकते हैं। अब आपको अगर एनसीईआरटी पढ़ने में बोरियत होती है, लगता है कि आपने बहुत बार पढ़ा है, आप जो है आप नहीं पढ़ेंगे, कुछ और पढ़ना चाहिए, तो ये सब आपके सामने जो है कई सारे ऑप्शंस हैं। इसमें किरण कंपटीशन टाइम्स की जो केसीटी की जो हिस्ट्री की बुक आती है, ये आपको जो है फैक्ट जो है, क्योंकि आप हिस्ट्री का अगर आपका ट्रेंड देखेंगे, विद्रोह कब हुए, उनका कालक्रम पूछ रहा है। राष्ट्रीय आंदोलन की जो घटनाएँ हैं उनका कालक्रम पूछ रहा है। कौन से जो है गांधी जी के आंदोलन कब कब हुए उनका कालक्रम पूछ रहा है। सुमेलन में पूछ रहा है या ऑड वन आउट करके पूछ रहा है। तो कुल मिलाकर हिस्ट्री में क्वेश्चंस को टफ बनाया गया है। लेकिन अब कैसे टफ बनाया गया है? अब पहले क्या होता था, पहले पूछता था कि असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ, तो चार ऑप्शन आपको दे दिया, 1919, 1920, 1921, 1922। ठीक है, आप सही उत्तर आपको पता था, आपने लगा लिया। अब क्या लिखा है, एक तरफ लिखा असहयोग आंदोलन, खिलाफत आंदोलन, चौरी चौरा कांड और जो है जलियांवाला बाग कांड। इधर जो है चार जो है तारीखें लिखी हैं उनकी। अब आपको जो है कह रहा है कि सुमेलन करिए इसमें, यानी कि आपको चारों घटनाओं की एग्जैक्ट डेट पता होनी चाहिए। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि लास्ट ईयर के पेपर्स को देखिए और जो विद्रोह वगैरह जिस तरह से भी उसमें पूछा गया है उसको अच्छे से जो है समझ के जो है पढ़िए। एक महेश वर्णवाल साहब, वैसे तो ये मतलब ज्योग्राफी के फेमस लेखक हैं, लेकिन उन्हें एक एनसीईआरटी सार नाम से एक श्रृंखला निकाली है किताबों की, और मुझे व्यक्तिगत रूप से बहुत पसंद है क्योंकि एक कंसाइज वे में है, एनसीईआरटी पर ही आधारित कंसाइज वे में और बड़ी कलरफुल टाइप की जो है आकर्षक किताब है, पढ़ने में भी मन लगता है। तो ये आपके सामने एक ऑप्शन हो सकता है। आप जब जाएं शॉप पर तो आप पूछ लीजिएगा, महेश वर्णवाल की एनसीईआरटी सार सीरीज है। अब तो मुझे लगता है सारी किताबें इनकी आ गई, जीएस के आठों पार्ट आ गए हैं और आप चाहें तो वो एक साथ आठों ले सकते हैं। उसके अलावा परीक्षा वाणी पब्लिकेशन, ये अपने आप में एक संपूर्ण किताब है। अगर इसको कोई जो है हल्का समझता हो तो वो बहुत बड़ी गलती कर रहा है। पीसीएस तक निकालने के लिए परीक्षा वाणी प्रकाशन जो है अपने आप में पर्याप्त है। मैं बहुत जो है हाई फंडा और जो है बहुत ऊंचे ऊंचे लेखकों की किताबों की बात नहीं करता हूं, क्योंकि EXAM जितने से निकल जाए उतना पढ़िए। आपको जो है पीएचडी करनी है तो वो बाद में अलग से कर लीजिएगा, अभी आपको स्मार्ट स्टडी करनी है और जितने से आपका EXAM निकल जाए, जितने से आपका काम चल जाए, चार महीने में आपकी संपूर्ण तैयारी हो जाए, उतना करिए। उसके अलावा दृष्टि की क्विक Books आती हैं, नो डाउट जेन्युइन Books हैं, आप उसको भी ले सकते हैं। ये सब ऑप्शंस आपके सामने हैं, निर्धारित आपको करना है। एस के पांडे साहब एनसीईआरटी पर बेस्ड ही इनकी पूरी जो है हिस्ट्री की जो है तीनों किताबें हैं, मॉडर्न, एंशिएंट, मिडवल, आप पूरा वो तीनों पढ़ सकते हैं अगर आपके पास लगता है कि आपके पास पर्याप्त समय है। और घटना चक्र तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के लिए लेनी ही है, तो ये आप डिसाइड कर लीजिएगा। फिर आते हैं मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, इसको आधुनिक भारतीय इतिहास कहते हैं और हमारे Syllabus में जो है इसको भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन लिखा जाता है क्योंकि ये राष्ट्रीय आंदोलन वाला पार्ट ही उसमें ज़्यादा पूछा जाता है। तो ये कुछ जो है महत्वपूर्ण जो है उसके टॉपिक्स हैं जो बारंबार जो है रिपीट होते हैं, बार-बार इनसे जो है क्वेश्चन आते हैं और किस तरह के क्वेश्चन आते हैं ये भी जो है यहाँ पर लिखा हुआ है। तो आप जो है पत्र पत्रिकाएं, कला संस्कृति बारे में, कितने तरह के अकाल हैं, स्ट्रेची आयोग, मतलब सब तरह के और सबका ईयर, ईयर डेट और कालक्रम ये आपको जो है। और इसके लिए मैं आपको एक जो है मतलब एक यहाँ पर एक सलाह देना चाहता हूँ कि आधुनिक भारतीय इतिहास को आप जब से भी मानते हैं, मान लीजिए मैं कहता हूँ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से हम शुरुआत करते हैं, अठारह सौ सत्तावन आप अपनी एक कॉपी में हेडिंग डालिए, उसके बाद से एक फ्लो चार्ट बनाइए। अठारह सौ अट्ठावन में क्या हुआ था, अठारह सौ उनसठ में क्या हुआ था, मतलब सारे सन नहीं लिखने हैं, जिस सन में कुछ जो है अच्छा या कुछ महत्वपूर्ण घटना हुई थी। तो इस तरह से अगर एक आप इस तरह के एक फ्लो चार्ट बना पाए और उन्नीस सौ सैंतालीस तक उसको ले आए और उसको चार बार आपने रिवाइज कर लिया, तो निश्चित मानिए जो कालक्रम वाली जो क्वेश्चन वाली समस्या है ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। कौन सा आंदोलन किसके बाद हुआ, वहीं पर छोटा-छोटा नोट कर लीजिए। खिलाफत आंदोलन है तो इसकी जो है कैसे किसने शुरू किया, और होम रूल लुक का गठन हुआ किसने शुरू किया, एनी बेसेंट वाली कौन सी थी, दूसरी वाली कौन सी थी, सबको जो है एक के बाद एक जो है ईयर वाइज लिख लीजिए। मॉडर्न हिस्ट्री का इससे बेहतरीन जो है कोई और तरीका नहीं हो सकता है, और इससे आपको कालक्रम भी याद हो जाएगा, साथ में ईयर भी याद हो जाएगा। क्वेश्चन कालक्रम का आएगा चाहे मैच मेकिंग का आएगा, सब आप जो है पढ़ लेंगे। फिर आते हैं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। अभी जो इसकी किताबों की बात की वही किताबें हैं, दोबारा मैंने लिखी हुई हैं, इसमें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। जो लीजिए एक ही पब्लिकेशन की और एक जैसी ले लीजिए, ज़्यादा अच्छी है। फिर इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट, अब इसमें देखिएंगे आप जो है तो कुछ तो स्टैटिक जो है पार्ट है, जो जैसे कि आ, मुद्रा क्या है, जीडीपी क्या है, राष्ट्रीय आय की मूल अवधारणा क्या है, पंचवर्षीय योजनाएं क्या हैं, ये स्टैटिक चीज़ें आपको सब पढ़नी है, यहाँ सब सब टॉपिक दिए हुए हैं। और उसके अलावा सबसे ज़्यादा जो इकोनॉमिक्स में पूछा जा रहा है वो करंट अफेयर्स पूछा जा रहा है। तो दोस्तों अखबार का या किसी भी करंट अफेयर्स मैगजीन का जो आर्थिकी वाला पन्ना है उसको स्किप करना अब छोड़ दीजिए, उसको जो है प्राइम जो है अपना वो मान के चलिए कि उस पर आपको जो है मेहनत करनी है। तो ये जो है इसके कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक हैं जो यहाँ पर दिए हुए हैं। और इकोनॉमिक्स पढ़ने के लिए सबसे अच्छा है जो है कि आप जो है सीधा सीधा परीक्षा वाणी की या एनसीईआरटी सार वाली जो है बुक ले लीजिए, और या प्रतियोगिता दर्पण का विशेषांक आता है स्टैटिक वाला पोर्शन कवर करने के लिए। बाकी करंट अफेयर्स का पोर्शन करंट अफेयर्स से ही लगातार जो है कवर होगा। अब जो है सामान्य विज्ञान की बात करते हैं जिसमें टेक्नोलॉजी भी शामिल है। तो फिजिक्स के जो है ये टॉपिक्स महत्वपूर्ण हैं जो आप जो है प्रायोरिटी पर तैयार कर लीजिए, बाकी मिसलेनियस टॉपिक्स को भी देख लीजिए।
इसी तरह से कंप्यूटर्स पे आधारित भी RO में विशेषकर क्वेश्चन आते हैं, दो तीन क्वेश्चन आ जाते हैं कंप्यूटर से रिलेटेड। तो कंप्यूटर में जो है ये सब चीज़ें, जैसे कंप्यूटर का इतिहास है, पीढ़ियाँ, ऑपरेटिंग सिस्टम है, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं पूछता है, लेकिन कभी-कभी पूछ लेता है कि इनमें से कौन सी एक प्रोग्रामिंग भाषा है या नहीं है, इस तरह का। तो ये सब जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। तो इसके लिए कुछ विशेष नहीं करना है। ल्यूसेंट में भी ये सामान्य विज्ञान वाले किताब में दिया हुआ है, आप उसको कहते हैं। केमिस्ट्री में जो है ज़्यादातर ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं और जीव विज्ञान में जो है ये है, जीव विज्ञान सबसे ज़्यादा आता है, साठ परसेंट जो है जीव विज्ञान आता है। ये जो है रोग और उपचार, विटामिन, प्रोटीन, पोषण, बीमारियां, वायरस से होने वाले कोशिका और कोशिकांग के बारे में, जेनेटिक्स के बारे में, ये सब क्वेश्चंस जो है इसमें बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। और तो अब इसमें जो है एनसीईआरटी बेस्ट है। अगर आप जो है एनसीईआरटी पे जो है आपका मन करता है पढ़ने को तो एनसीईआरटी आप इसमें ले सकते हैं। नाइन टू ट्वेल्व की एनसीईआरटी अगर आप पढ़ लेंगे तो आपका जो है सारा जो है पूरा साइंस जो है इससे कवर हो जाएगा, स्पेशली जो है। नहीं तो ल्यूसेंट जो है साइंस की बुक जो है वो अपने आप में पर्याप्त है, उसमें सब कुछ है और इतना है कि आपका जो है ये पोर्शन कवर हो जाएगा। बाकी जो है टेक्नोलॉजी वाले पार्ट के लिए करंट अफेयर्स पे लगातार नज़र रखिए और उसको अलग से नोट करते हुए चलिए। तो ये मैंने Books दी हैं, दृष्टि की क्विक बुक भी अच्छी है और सभी में मैं बताऊं या ना बताऊं आपको घटना चक्र पूर्वावलोकन जो है अच्छे से पढ़नी है, हर टॉपिक को जो है उसको हर क्वेश्चन को देखना है और इस तरह से देखना है कि EXAM में अगर रिपीट होता है क्वेश्चन तो आपको गलत नहीं करना है, बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए। तो ये हो गया। आगे बढ़ते हैं। अब जो है भारत का भूगोल जो हमारी जो है प्रायोरिटी लिस्ट में दूसरे नंबर पे था, मतलब भूगोल की हम यहाँ संपूर्ण भूगोल की बात कर रहे हैं, वर्ल्ड और इंडिया दोनों की जो है। तो इसको तो आपको कॉन्सेप्ट लेवल पर भी पढ़ना होगा, क्योंकि इसमें ऐसे क्वेश्चन अब पूछे जा रहे हैं कि द्वीपों का क्रम बताइए। तो द्वीपों का क्रम आप कैसे बता पाएंगे? जब तक आपको मैप पे वो पता होगा तभी तो आप बता पाएंगे कौन सा देश जो है स्थलरुद्ध है या नहीं है, इन इस देश को चारों ओर से घेरे हुए कितने देश हैं, या इसकी सीमा इससे लगती है नहीं लगती है, कैस्पियन सागर के किनारे इनमें से बसा हुआ कौन सा देश नहीं है, ब्लैक सी की सीमा के चारों तरफ कौन से देश हैं। तो दोस्तों ज्योग्राफी को बहुत मेहनत से आपको पढ़ना पड़ेगा, पूरे फोकस तरीके से पढ़िए, मैप के साथ पढ़िए। मैं दोबारा दोहराता हूँ, मैप के साथ पढ़िए। ज्योग्राफी को केवल ऐसे किताब उठा के और चार बार पढ़ने से कुछ नहीं होगा। वर्ल्ड ज्योग्राफी हो चाहे इंडिया ज्योग्राफी हो, ब्लैंक मैप्स ले लीजिए। कई सारी साइट्स हैं, एक साइट मैं आपको बता भी देता हूँ, D maps dot com.
D maps dot com, इस पे चले जाइए। हर तरह का मैप, इंडिया का, वर्ल्ड का, एक एक कॉन्टिनेंट का, एक एक कंट्री का ब्लैंक मैप, राजनैतिक और प्राकृतिक यानी नेचुरल और पॉलिटिकल, हर तरह का मैप यहाँ पर अवेलेबल है। आप प्रिंट मारिए और निकाल के रख लीजिए, खूब प्रैक्टिस करिए, खूब प्रैक्टिस करिए। एक एक महाद्वीप को उठाइए, मान लीजिए उत्तरी अमेरिका उठाया, उसमें सारे एक मैप में सारे जो है महाद्वीप में जो जितनी भी झीलें हैं उनको ऊपर से नीचे तक बना लीजिए। क्रम वहीं पर दिमाग में बना लीजिए कि कौन सी झील ऊपर थी, कौन सी नीचे थी। जो है यूरोप में आ जाइए, यूरोप की सारी नदियाँ, सारे पहाड़, मतलब हर कॉन्टिनेंट का अलग अलग। फिर जितने भी सागर हैं उनको कर लीजिए, उनके उनसे लगे हुए देश कौन कौन से हैं। और हर महाद्वीप में जो स्थल रुद्ध देश हैं, मतलब जिनकी सीमाएं चारों तरफ से जो है स्थल से घिरी हुई हैं, ऐसे देशों को जो है अलग करके जो है लिख के रख लीजिए। ये सभी आपके संभावित क्वेश्चन हैं। मैप से जितना ज़्यादा ज्योग्राफी को पढ़ेंगे उतना बेहतर रहेगा। बढ़िया सा मैप खरीद लीजिए और एटलस ले लीजिए, और एटलस से जो है आप हिंदी इंग्लिश मीडियम सभी में आती है, जैसी आपकी इच्छा हो, जैसा आपका मीडियम हो उसके अनुसार पढ़िए। और ये सब जो है कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ये मैंने बता दिया। लेकिन जो है ज्योग्राफी को दोस्तों आपको दिल से पढ़ना पड़ेगा अगर ज्योग्राफी के क्वेश्चंस को सही करना है। ज्योग्राफी रटने से काम नहीं चलेगा, ज्योग्राफी को जो है यहाँ पे, यहाँ पे आपको बिठाना है दिमाग में, और नक्शा सहित बिठाना है, मैप सहित बिठाना है। खूब मैप पे प्रैक्टिस करिए, चाहे आपको एक एक महाद्वीप के दस दस बीस बीस मैप प्रिंट करने पड़े, और लेकिन उस पर इतनी प्रैक्टिस कर लीजिए कि आप चाहे दाएँ से बाएँ पूछे, चाहे बाएँ से दाएँ पूछे, साउथ से जो है नॉर्थ पूछे, नॉर्थ से साउथ पूछे, कोई भी क्रम पूछे, नदियों का, पठारों का, पर्वतों का, झीलों का, सब आपको अच्छे से तैयार होना चाहिए। फिर आगे चलते हैं, भारतीय कृषि वाणिज्य एवं व्यापार जिसकी हमने बात की थी, तो परीक्षा वाणी की किताब भी जो है इसके लिए कृषि के लिए सफिशियंट है। उसके अलावा जो है मुझे नहीं लगता जो है कुछ और करना पड़ेगा। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लीजिए। विश्व का भूगोल, ये सभी महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं जो पूछे जाते हैं प्रायः जो है, तो वो इसको आप जो है ध्यान में रखिएगा, इनको थोड़ा सा पहले प्रायोरिटी दीजिएगा। N C E R T nine to twelve दे सकते हैं आप जो है। उसके अलावा भूगोल में तो महेश वर्णवाल साहब का जो है वैसे भी इतना नाम है, उसमें कहना क्या है, आप चाहें तो आप इस पे ही विश्वास करके ये किताब ले लीजिए जो है। इसके अलावा परीक्षा वाणी की किताब भी बहुत अच्छी है, कोई इसमें डाउट नहीं है। और दृष्टि की क्विक बुक भी आती है। घटना चक्र आपको सॉल्व ही करनी है, इसको बार बार रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। फिर राज व्यवस्था में जो है शुरुआत से लेके और जो है मौलिक अधिकार और जो है मूल कर्तव्य तक, ये जो है अनुच्छेद एक से लेके और जो है उनचास पचास तक जो है ये बहुत, ये तो पूरा आपको एक एक अनुच्छेद और उसमें क्या दिया है पूरा याद होना चाहिए, क्योंकि सुमेलन में सीधे सीधे पूछ लेता है।
और ये वाला पोर्शन जो है ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बाकी सारे जो है आपके सामने दिए हुए हैं। इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आपकी सहायता करेगा। सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को और उनकी व्याख्या को देख लीजिए, मैक्सिमम आपके क्वेश्चंस वहीं से आ जाएंगे। बहुत ही स्टैटिक सब्जेक्ट है, बहुत ज़्यादा इसमें डेविएशन आपको क्वेश्चंस में देखने को नहीं मिलता है। किताबें परीक्षावाणी अगर आप ले लीजिए सफिशियंट है। लक्ष्मीकांत साहब की भी बुक बहुत अच्छी है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि अगर आपने पहले उसको पढ़ा है और आप अब आप उसको चार महीने में पढ़ने के लिए, मैं तो आपको जो है नहीं कहूँगा, लेकिन अगर आप जो है उनके मुरीद हैं, मतलब या आईएएस वगैरह की भी तैयारी करते हैं तो आप निश्चित रूप से पढ़िए, आप उसके लिए स्वतंत्र हैं। लेकिन आप चाहते हैं कि एक जो है कम समय में और कम समय वाली स्मार्ट स्टडी की जाए जो है, तो आप जो है चाहे तो परीक्षा वाणी ले लीजिए या महेश वर्णवाल वाली एनसीईआरटी साल ले लीजिए, या आप एनसीईआरटी से भी इसको पढ़ सकते हैं। सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं। इन्वायरमेंट और इकोलॉजी, लगातार इसका अब रोल बढ़ रहा है एग्जाम में लगातार जो है, तो इन्वायरमेंट और इकोलॉजी को भी आपको बहुत अच्छे से जो है दोस्तों करना पड़ेगा। और इसमें जो बेसिक कॉन्सेप्ट जो शुरुआत है, जैसे कि पर्यावरण, जितने भी पर्यावरण के मंडल हैं, वायुमंडल में जितनी भी गैस परतें हैं, गैसों का संगठन है, वो सब चीज़ें जो है। फिर पारिस्थितिकी क्या है, पारिस्थितिकी के जो है विभिन्न घटक क्या हैं उसके बारे में, विभिन्न प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र, फिर उसकी जो है पारिस्थितिकी के जो कार्यविधि है, ऊर्जा का प्रवाह है उसमें, उसके अंतर्गत food chain, food web, food pyramid, किसमें उल्टा होता है किसमें सीधा होता है, तो ये सब जो है क्वेश्चन प्रॉब्ली पूछे जाते हैं। फिर बायोडाइवर्सिटी से आजकल बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट, मतलब जो अप्लाइड साइड है जो है इन्वायरमेंट इकोलॉजी का, वो अब ज़्यादा पूछा जा रहा है, तो इन सब का ध्यान रखिएगा। मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पर आपको ये दिखा दिए हैं। जनसंख्या और नगरीकरण, ये टॉपिक हमेशा चौंकाता है समीक्षा अधिकारी के पेपर में। कभी ये पंद्रह क्रॉस कर जाता है, कभी ये सात के नीचे रह जाता है, लेकिन हमेशा आपको यही मान के चलना है कि इस बार भी ये पंद्रह क्रॉस करेगा, तो इसलिए इसको बहुत दिल, दिल लगा के पढ़ना पड़ेगा और इसको क्रम को आपको लिख लिख के याद करना पड़ेगा। रटने से केवल नहीं काम चलेगा, मतलब रटना ही है लेकिन उसको लिख के रटना है, तभी जो है आप सही क्रम याद रखना पाएंगे। तीन सबसे ज़्यादा स्त्री साक्षरता वाले राज्य, केंद्र शासित प्रदेश अलग, उसके अलावा जो है पुरुष साक्षरता वाले अलग, साक्षरता वाले अलग। तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखिए, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। तो ये उसका एक सारांश भी दिया हुआ है जहां से ज़्यादातर प्रश्न अब तक पूछे गए हैं। उत्तर प्रदेश की जनगणना से भी अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं। मेरे दोनों वीडियो यूपी सेंसस पर भी और इंडिया के सेंसस पर भी इसी चैनल पर अपलोड हैं आप, और वो अपने आप में संपूर्ण वीडियो है, एक एक घंटे से ऊपर के वीडियो है, सब कुछ उसमें आपको बताया गया है। अगर आप बुक नहीं भी देखना चाहते हैं तो उतना आपके लिए पर्याप्त है, उसको आप जो है देख सकते हैं। इसके लिए घटना चक्र की जो है जो जनसंख्या और नगरीकरण की बुक आती है या परीक्षा वाणी की, दोनों में से कोई एक ले लीजिए, पुराने क्वेश्चंस लगा लीजिए।
यूपी, यूपी का लगातार जो है महत्व बढ़ रहा है, क्योंकि अभी डेढ़ साल पहले पीसीएस में ऐसा हुआ था कि यूपी के क्वेश्चंस को नदारत कर दिया था, बिल्कुल आयोग ने नेग्लेक्ट कर दिया था, तो भारी विरोध हुआ उसका जो है यूपी के विद्यार्थियों द्वारा। उसके बाद से जितने भी तीन चार EXAM हुए हैं, यूपी जो है उसमें छा गया है और यूपी इस बार भी आएगा। और यूपी के लिए आप इस चैनल पर बिल्कुल जो है भरोसा कर सकते हैं। यूपी करंट अफेयर्स हर महीने पहले हफ्ते में पब्लिश हो जाता है, आप उसको रेगुलर फॉलो करिए। साथ में आप घटना चक्र की बुक या जो है परीक्षा, सॉरी, परीक्षा वाणी की बुक जो है यूपी के ले लीजिए और जो है ये सारे महत्वपूर्ण टॉपिक लिखे हैं। वैसे यूपी में आपको सब कुछ पढ़ना छोड़ना कुछ भी नहीं, कहीं से कुछ भी पूछा जा सकता है, लेकिन सांस्कृतिक पक्ष जो है यूपी के मेले, यूपी के त्यौहार, यूपी के प्रमुख दर्शनीय स्थल, ये सब चीज़ें आजकल जो है ज़्यादा प्रमुखता से पूछी जा रही हैं। और करंट से रिलेट करके, जैसे कि जो है जो भी नई नई योजनाएं खासकर इस चार पाँच साल में जो है हुई हैं, उनके बारे में नई नई चीज़ें, नई नई फैकल्टीज इस्टेब्लिश हुई हैं, सब जो है इसमें। तो यूपी का जो है आपको अच्छे से तैयारी करनी है और ये आपके सामने है। सामान्य बौद्धिक एवं तार्किक क्षमता, मुख्य रूप से इसमें जो है रीजनिंग ही पूछता है दोस्तों। रीजनिंग के बाद जो है मैथ जो है बहुत कम रेयर, या जो मैथ के क्वेश्चन आते हैं वो भी रीजनिंग जैसे ही लगते हैं, या रीजनिंग के क्वेश्चन आते हैं वो कभी-कभी मैथ के लगते हैं। तो हम लोग हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि क्या ये प्योर जो है रीजनिंग है या प्योर मैथ है। तो मैथ भी जो है वो बहुत ही मतलब सरल वाले क्वेश्चन आते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप बहुत जो है अच्छी तैयारी नहीं है तो आप उसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे। इसके लिए बस एक ही तरीका है, आप जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दिए हुए हैं उनको आप अच्छे से सॉल्व कर लीजिए, उनसे मिलते जुलते कुछ उदाहरणों को सॉल्व कर लीजिए, आपकी नैया पार हो जाएगी। इसमें बहुत ही आसान क्वेश्चन आते हैं, कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन आते हैं जो सामान्य विद्यार्थी जो है जिसको हल कर सकता है। यहाँ पर लिखा ही हुआ है कि प्रारंभिक गणित हाई स्कूल स्तर तक तथा अंक गणित, बीज गणित व रेखा गणित में लिखा हुआ है। तो जितने भी सी साइट के पेपर्स हैं उनको जरूर सॉल्व कर लीजिएगा, पीसीएस के और जो RO के पुराने क्वेश्चन आए हैं। उसके अलावा जो है कोई बहुत विशेष इसमें बुक पढ़ने की मैं जो है आपको सलाह नहीं दूंगा। करंट अफेयर्स की हम आगे चर्चा कर चुके हैं, ये उसके जो है कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक हैं जो बार-बार आजकल रिपीट हो रहे हैं। तो इसको पढ़ते समय इनको कैटेगराइज करके अगर आप अपना नोट्स बनाएं तो बेहतर होगा। अलग-अलग चीज़ों को लिख लीजिए और इससे जो है आपका जो है होता रहेगा तैयारी पूरी जो है। क्या पढ़ना है ये सब मैंने बता दिया, लेकिन हाँ कुछ ऑथेंटिक स्रोत पे भी ध्यान रखिएगा। जैसे बीच-बीच में आप जो है रोज़ नहीं तो पीआईबी की वेबसाइट को हफ्ते में एक बार खोल लिया करिए और एक हफ्ते की जितनी भी अपडेट हुआ करें उसको जो है छोटे जल्दी से नोट्स बना लिया करिए। क्योंकि देखिए जब भी क्वेश्चन पर विवाद होता है अभी अभी भी विवादित क्वेश्चन आए थे, आयोग लगातार विवादित क्वेश्चन दे ही रहा है, जानबूझ के दे रहा है या जैसे भी दे रहा है। तो हमेशा जो है जो ऑथेंटिक सोर्स होता है वही काम आता है। जो पीआईबी पे या गवर्नमेंट की जो है वेबसाइट पे चीज़ें होंगी या उनके द्वारा जारी डॉक्यूमेंट्स में लिखा होगा उसी को आप क्लेम कर सकते हैं। तो ये जो है ज़रूरी है। अब थोड़ा सा जो है मेंस पर भी हल्की चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि विषय हमारा जो है प्रीलिम्स का था, लेकिन चूंकि आप तैयारी कर रहे हैं और मैं आपसे बार-बार ये कह रहा हूं कि आपको जो है जोड़ के चलना है, तो मेंस के थोड़ा सा Syllabus समझ लेते हैं जिससे आपके दिमाग में खाका खिंच जाए कि आप अभी से मेंस के लिए क्या करें। तो मेंस में जो है जो प्रारंभिक परीक्षा, जो, सॉरी, जो इसमें ऑब्जेक्टिव पेपर होता है हिंदी और जीएस का, वो दोनों जो है प्रारंभिक परीक्षा जैसा ही Syllabus होता है, बिल्कुल उसमें कोई अंतर नहीं होता है, पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस बदल जाते हैं। यहाँ पर आप देखिए 120 प्रश्न पूछे जाते हैं सामान्य अध्ययन में और सामान्य हिंदी, उसके अलावा जो है बाकी सारा पेपर जो है डिस्क्रिप्टिव हो जाता है, ऑब्जेक्टिव हिंदी और इसको छोड़कर। तो सबसे पहले परंपरागत या ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव वाले की बात कर लें जो है, तो इसमें ढाई घंटे का समय होता है, एक गद्यांश दिया होता है आपको, वो अपठित गद्यांश होता है, उसमें आपसे शीर्षक पूछा जाता है, उसका सारांश लिखने को, जिसको हम संक्षेपण कहते हैं, कंप्रिहेंशन कहते हैं, उसको लिखना होता है। और उसी कंप्रिहेंशन में तीन, इसी जो है, जो आपके सामने जो गद्यांश दिया हुआ है अपठित, उसमें तीन जो है अंडरलाइंड पोर्शंस होते हैं, उनकी आपको व्याख्या करनी रहती है। तो इसको कैसे करना है, वीडियो पड़ा हुआ है चैनल पर, आप देख लीजिएगा। तो इसको आप प्रैक्टिस करना शुरू कर सकते हैं। अगर आप कोर्स में एडमिशन ले रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, उसमें जो है हर जो है वीडियो के लास्ट में आपको होमवर्क दिया है, उसको आप करिए। फिर किसी दिए हुए सरकारी पत्र का सारणीपूर्व एक जो है आपको ऑफिशियल लेटर, गवर्नमेंट लेटर दिया जाएगा, उसको टैबुलर फॉर्म में लिखना है। पत्राचार बहुत महत्वपूर्ण है, 24 अंक का पूछा जाता है। इसमें जो है 6-7 तरह के पत्र हैं जो आपके यहाँ पर दिए हुए हैं, शासकीय अर्धशासकीय कार्यालय आदेश, ज्ञाप, परिपत्र, विज्ञप्ति, टिप्पण, प्रतिवेदन, अनुस्मारक। इनके आपको जो है प्रारूप का अभ्यास करना है, इनकी विशेषताओं का अभ्यास करना है और इनके बीच में आपस में क्या समानताएं हैं, क्या अंतर हैं, ये भी आपसे पूछा जाता है। तो ये सब जो है विधिवत आपको जो है कोर्स में दिया ही गया है। पारिभाषिक शब्दावली, इसमें जो है अंग्रेजी से हिंदी आपको 5 शब्द ट्रांसलेट करने रहते हैं और हिंदी से अंग्रेजी। तो आप अगर अभी से जो है रोज़ केवल 10-10 20-20 शब्द भी आप Hindi to English, Hindi English to Hindi जो है करने लगेंगे। और ये जितनी भी हिंदी की किताबें हैं, जैसे हरदेव बाहरी साहब की हैं, आप उनके लास्ट में देखेंगे तो पारिभाषिक शब्दावली उसमें दी हुई है। आप फिलहाल अगर उसका भी अभ्यास शुरू कर देंगे तो आपका काफ़ी कुछ जो है तैयार हो जाएगा। मुहावरे और लोकोक्तियाँ, बहुत प्रचलित चीज़ है, बहुत आपको पता है, लेकिन वहाँ पर चूंकि आपको उसका अर्थ लिखना है और एक वाक्य प्रयोग उसका करना है, इसलिए आपको अच्छे से उसका अर्थ जो है स्पष्ट अर्थ पता होना चाहिए। मतलब आपके दिमाग में कोई एम्बिग्यूटी उसको लेके होनी नहीं चाहिए। तो ये पांच पूछे जाते हैं, दस अंक का होता है। कंप्यूटर नॉलेज से कंप्यूटर की कोई भी एक साधारण सी बुक ले लीजिए जिसमें ट्रिपल सी लेवल की हो और उसमें जो है कंप्यूटर के एक एक चैप्टर को पढ़ने रखिए, तो वो आपके जीएस में भी मदद करेगा क्योंकि कंप्यूटर आता है, और आपके मेंस में उसके बारे में टिप्पणी लिखने को आती है। फिर जो वस्तुनिष्ठ वाला जो होता है उसमें आपका सेम जो आपका प्री का कोर्स है वही होता है। मेंस में बस पर्यायवाची शब्द यहाँ से गायब हो जाता है और आपके टॉपिक रह जाते हैं पाँच, और यहाँ पर छः छः शब्द और छः छः वाक्य पूछे जाते हैं जिनका नंबर बहुत अच्छा होता है, डबल नंबर होता है। मतलब यहाँ पर जो है साठ नंबर का जो है ये आपका हो जाता है। फिर आगे चलते हैं हिंदी निबंध, ये 120 नंबर का होता है और ये जो है बहुत ही डिसिसिव रोल यहाँ पर प्ले करता है। इसके लिए आपको अभी से कुरुक्षेत्र योजना मैगजीन्स वगैरह हर महीने की लेना शुरू कर दीजिए। सबसे सस्ती तो यही मैगजीन्स मिलती हैं क्योंकि ये गवर्नमेंट पब्लिकेशन की हैं, और उसमें जो आर्टिकल्स दिए हैं उनके उनका आप एक सारांश अभी से लिखना शुरू कर दीजिए। कैसे एक अच्छा निबंध लिखें, और एक दो निबंध जो है मैंने यहाँ पर डेमो के तौर पर जो है चैनल पर पब्लिश कर रखा है वीडियो को, उसको सर्च करके देख लीजिए, थोड़ा सा आपकी भूमिका बन जाएगी दिमाग में कि कैसे लिखें। और प्रयास ये कीजिए कि हफ्ते में एक टॉपिक पर एक निबंध लिखने का प्रयास करिए। ये सारे जो क्षेत्र हैं नौ नौ निबंध में से आपको तीन को चुनना होता है, सभी खंड में से कम से कम एक को करना अनिवार्य होता है। तो दोस्तों इस तरह से जो है ये हमारा जो है मेंस का है। मेंस की तैयारी को अभी से करिए, चाहे एक घंटा अतिरिक्त दीजिए या एक दिन ही उसके लिए डिसाइड कर लीजिए, ये आपके ऊपर है कि आप क्या पैटर्न जो है तैयारी का अपनाते हैं। तो मैं फिर कहूँगा, मैं आपका आह्वान करूँगा कि 2021 के बाद पता नहीं कब फॉर्म आएगा, कोई भरोसा नहीं है। 2021 को मत चूकिए। इसी बार जो है समीक्षा अधिकारी में अपनी के परीक्षा में अपनी पूरी ताकत, पूरी लगन, पूरा जो है जिद के साथ अड़ जाइए और एक अपना अच्छा सा जो है एक जो है व्यवस्थित तरीके का अपना शेड्यूल टाइम टेबल बनाकर जो है जो मैंने चीज़ें बताई अगर आपको हेल्पफुल लगती हैं तो उसको फॉलो करिए और पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। बीच बीच में हम फिर जो है आपको इसी तरह से जगाते रहेंगे, क्योंकि हमारा काम है आपको जगाना और आपका काम है पढ़ना और सिलेक्शन। और ये बिल्कुल अगर आप में जुनून है, आप में जिद है, तो निश्चित मानिए जो है हम आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाने में जो हमसे हो सकेगा करेंगे। तो मित्रों अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।